हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 maths 2Pi classes। बच्चों इस चैनल पे क्लास 8 का मैथमेटिक्स का बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा और इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं page number 196। Okay students, page number 196 पे आप ओपन करोगे सो आपको एग्जांपल्स मिलेंगे फ्रॉम एग्जांपल नंबर 1 टू 7। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Exponents and Powers का। बच्चों इसके पहले हमने आपको इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन दिया है, वो वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट करिए, प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको डिफरेंट चैप्टर्स के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। ठीक है, कोई भी चैप्टर हो पार्ट 1 से आप पढ़ सकते हो, वहां आपको एक्सपोनेंट्स वाले प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है तो उसके पहले के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज की class. Now students example number 1 देखिए, find the value of 2 to the power minus three. ठीक है, अब देखिए इसकी वैल्यू निकालनी है तो क्वेश्चन नंबर 1 जो है ये एग्जाम्पल नंबर 1 आप बोल सकते हो उसको। ठीक है बच्चों, तो इसमें जो रूल लगेगा वो हमने आपको पढ़ाया था, a to the power minus m is equals to one upon a to the power m, ये बात हमने आपको बताई थी। ठीक, a to the power minus m is equals to one upon a to the power m, या फिर इसको इधर ला सकते हो आप, इसको इधर, यानी कि a to the power m अगर इधर आ जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा one upon a to the power minus m. इसको पकड़ के इधर लाओ, इसको इधर लाओ, ठीक है, दोनों की जगह इंटरचेंज कर सकते हो आप। ठीक, ओके स्टूडेंट्स, अब ध्यान दें, यहाँ पे देखिए ये जो आपको दिया हुआ है इन्होंने क्या पार्ट 1 में, part 1 2 to the power minus three. अब बताओ इसको आप क्या लिख सकते हो, ध्यान से चेक करो इस रूल से। ये देखिए यहाँ पे ए की जगह क्या आ रहा है, 2 आ रहा है, और m की जगह क्या आ रहा है, 3 आ रहा है। ठीक, तो कुछ नहीं, बस इसको 1 अपॉन में भेज दो, तो जैसे ही 1 अपॉन में भेजोगे इसको 2 टू द पावर क्या हो जाएगा यहाँ प्लस थ्री, माइनस थ्री की जगह 2 टू द पावर 3, बस। अब नेक्स्ट रूल में 1 अपॉन, अब देखिए 2 टू द पावर 3 का क्या मतलब होता है बच्चों, 2 टू द पावर 3 का मतलब 2 इंटू थ्री नहीं होता है, इसका मतलब होता है कि 2 को, ये जो 2 टू द पावर 3 लिखा है इसका मतलब होता है 2 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, यानी कि 2 इंटू टू इंटू टू। ठीक, तो यहां से आंसर आ जाएगा आपका 1 upon two to the four, four to the eight. ये लीजिए, तो पार्ट 1 का आंसर हो गया 1 अपॉन एट। ठीक, इसी तरीके से स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए 1 upon three to the power minus two है। ओके, सो पार्ट 2 में अगर आप देखोगे तो क्या है, 1 upon three to the power minus two है। इसको हम क्या कर सकते हैं, देखिए बच्चों अभी अभी मैंने आपको बताया है, जैसे ये लिखा हुआ है रिलेशन, ठीक, क्या है 1 अपॉन, क्या है 1 upon a to the power minus m, भाई a to the power m 1 upon a to the power minus m के इक्वल है, तो 1 upon a to the power minus m किसके इक्वल हो जाएगा, ए टू द पावर एम के। ठीक, यानी कुछ नहीं करना है, 1 अपॉन में ए टू द पावर में अगर कुछ नेगेटिव लिखा है तो उसको आप ए टू द पावर पॉजिटिव कर सकते हो, बस। ठीक, ये सारी बातें मैं आपको लास्ट वीडियो में बता भी चुका हूँ, तो यहाँ कुछ नहीं करना आपको। 1 upon three to the power minus two है, ठीक, तो ये देखो इसमें और इसमें आपको सिमिलरिटी दिख रही है, तो इसको आप क्या लिखोगे, जैसे ए यहाँ चला गया, ठीक, और पावर कैसी हो गई पॉजिटिव, ये माइनस एम था तो प्लस एम हो गया, इसी तरीके से माइनस टू है तो प्लस टू यानी कि टू हो जाएगा, three to the power two. So one upon three to the power minus two को आप थ्री टू द पावर टू लिखोगे। अब देखो थ्री टू द पावर टू का मतलब क्या होता है, थ्री टू द पावर टू बोलो या three raise to the power two बोलो, बात सेम है, मैं जल्दी करने के लिए थ्री टू द पावर टू बोल रहा हूँ। ठीक, अब थ्री स्क्वायर भी आप इसको बोल सकते हो, इसका मतलब है थ्री इंटू टू नहीं है, इसका मतलब है कि थ्री को थ्री से टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। सो थ्री थ्री का कितना आ गया नाइन, ये आपका पार्ट 2 का आंसर है। ओके, कर लीजिए।
नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं example number two. Okay, simplify minus four to the power five into minus four to the power minus ten, और ये पार्ट टू अब इसको करेंगे हम। देखो फर्स्ट वाले में क्या रूल लग रहा है बच्चों, हमने पढ़ा था कि बेस अगर सेम है, ठीक, तो पावर ऐड हो जाती है, यानी कि a to the power m into a to the power n is equals to क्या होता था, a to the power m plus n, याद है? बेस सेम है तो पावर ऐड। यहाँ पे देखिए बेस सेम, बेस की जगह माइनस फोर है, यहाँ पे माइनस फोर है और पावर में यहाँ फाइव है और पावर में यहाँ क्या है, माइनस टेन, ठीक। So minus four to the power five into minus four to the power minus ten is equals to, अब ध्यान दें बच्चों ये बेस में बेस सेम है तो बेस को हम ऐसे ही लिखेंगे, जैसे यहाँ ए यहाँ ए, तो हमने ए लिखा, तो यहाँ क्या है माइनस फोर, यहाँ माइनस फोर है तो हम यहाँ माइनस फोर लिखेंगे और Powers को हम ऐड कर देंगे, ठीक। पावर में क्या है m प्लस एन, एम की जगह फाइव और प्लस एन की जगह आएगा माइनस टेन, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा minus four to the power, अब ध्यान दें बच्चों ये देखिए यहाँ क्या होगा फाइव और प्लस, अब देखो कुछ बच्चे यहाँ कंफ्यूज होंगे, देखो m प्लस एन जब आपने किया m की जगह क्या आ रहा है फाइव और प्लस एन की जगह क्या आ रहा है माइनस टेन, तो ये प्लस लगाया और ये n कैसा है नेगेटिव, तो इसको ब्रैकेट में रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक। प्लस माइनस क्या होता है माइनस होता है, ओके। कभी भी प्लस के बाद यहाँ ब्रैकेट में माइनस लगा हो तो आंसर क्या आता है माइनस, प्लस माइनस माइनस, तो ये माइनस टेन आ गया, ठीक। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए फाइव माइनस टेन कितना होता है माइनस फाइव होता है। ये देखिए फाइव माइनस टेन कितना होता है माइनस फाइव होता है। कैसे, क्योंकि इस फाइव के आगे कोई साइन नहीं तो प्लस मानेंगे, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, यानी कि टेन माइनस फाइव फाइव आएगा, लेकिन साइन लगेगा इन दोनों में से जो बड़ा नंबर है उसका। अब इन दोनों में से बड़ा कौन है टेन, टेन के आगे नेगेटिव है तो यहाँ नेगेटिव लगा देंगे, ठीक, ओके। तो ये हो गया, यानी कि यहाँ से आ गया minus four to the power कितना आ गया माइनस फाइव, ये लीजिए। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, जब ऐसा आ गया आपके पास, ठीक, तो क्या ऐसा ही हम छोड़ देंगे? नहीं। आप NCERT में कोई भी एग्जांपल देखोगे उसमें पावर को हमेशा पॉजिटिव बनाया गया है, मतलब यहाँ पे माइनस फोर की पावर में क्या है नेगेटिव नंबर है तो उसको पॉजिटिव बनाएंगे। मतलब अब हम कौन सा रूल लगाएंगे, ये देखिए बच्चों हमने पढ़ा था a to the power minus m is equals to one upon a to the power m, ठीक। तो ठीक इसी तरीके से यहाँ पे क्या रूल लगेगा, ए की जगह क्या है यहाँ माइनस फोर है और पावर में देखिए माइनस एम था, यहाँ पावर में माइनस फाइव है, ठीक। तो ये हो जाएगा वन अपॉन में जैसे ही जाएगा ये, ठीक है, ये वाला साइन चेंज होगा, ये वाला जो पावर वाला ये मत चेंज कर देना, माइनस फोर ऐसे ही रहेगा क्योंकि ए जैसा था वैसा ही है, ये देखो ए जैसा था वैसा ही है, बस पावर का साइन चेंज, यहाँ माइनस एम था यहाँ प्लस एम हो गया, ठीक। सो माइनस फोर तो ऐसे ही रहेगा और पावर में माइनस फाइव की जगह क्या हो जाएगा प्लस फाइव, ठीक। तो इस तरीके से ये आपका आंसर यहाँ पर हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स। वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, फिर मैं आपको पार्ट टू कराता हूँ। वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स, नोट कर लिया। चलिए अब मैं आपको कराता हूँ यहाँ पे पार्ट टू, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए पार्ट टू करते हैं, देखते हैं क्या होता है पार्ट टू में। <clears throat> नाउ अब देखिए स्टूडेंट्स पार्ट टू अगर आप करोगे यहाँ पर, ठीक, तो पार्ट टू में कौन सा रूल लग रहा है, देखो यहाँ डिवाइड कर रहा है, टू टू द पावर फाइव को डिवाइड कर रहा है two to the power minus six से, ठीक। देखिए किस तरीके से करेंगे, टू टू द पावर फाइव को डिवाइड लगाया जा रहा है, डिवाइड का साइन है two to the power minus six से। इस बात का क्या मतलब होता है, इस बात का मतलब होता है two to the power five divided by, ये वाला डिवाइड हटा के आप ऐसे लगा सकते हो, ठीक, divided by two to the power minus six, ठीक। ओके स्टूडेंट्स, तो अब देखो जरा यहाँ पे बेस सेम है, है ना, और पावर अलग अलग है और डिवीजन में चल रहा है, ठीक। तो हमने यहाँ रूल पढ़ा था कि a to the power m by a to the power n अगर होता है तो बेस सेम है और पावर अलग अलग है। अगर आप डिवाइड कर रहे हो तो हम क्या करते हैं, बेस को ऐसे ही लिखते हैं और पावर को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। क्या हो जाएगा, a to the power m minus n, m minus n, ठीक। तो यही रूल अगर हम यहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पे देखिए ए की जगह क्या आ जाएगा, टू, बेस सेम है तो टू टू द पावर और पावर को सब्ट्रैक्ट करेंगे यानी कि एम माइनस एन। ध्यान देंगे यहाँ बच्चों, बहुत ध्यान से ध्यान से चेक करेंगे। एम की जगह हम क्या लिखेंगे, फाइव और माइनस क्या कहता है वो, एम माइनस एन कहता है। ध्यान देंगे तो एम लिखा, माइनस लगाया, अब ये जो एन है, एन की जगह माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स को ब्रैकेट में रखना है, समझ में आई बात, एम माइनस और ये रहा आपका ब्रैकेट के अंदर एन, एम माइनस एन, ठीक, इस बात का ध्यान रखना, ठीक। नाउ अब यहां से क्या हो जाएगा, टू टू द पावर, अब ध्यान दो ये वाला फाइव ऐसे ही रहेगा और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक। तो यहां से हो गया आपके पास two raise to the power five plus six कितना होता है, इलेवन, तो टू टू द पावर इलेवन हो गया। अब टू टू द पावर में जो पावर कैसी, वो पॉजिटिव है, इलेवन नहीं होता तो हम उसको पॉजिटिव बना लेते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, कैसे, वन अपॉन में भेज देते हैं, ओके, जैसे हमने पार्ट वन में किया था। सो नोट कर लीजिए इसको। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं हम लोग एग्जांपल नंबर थ्री, कह रहा है express four to the power minus three as a power with the base two. Okay students, now अब ध्यान दें, देखिए बच्चों यहां पर four to the power minus three है, ठीक, समझिए जरा क्या आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं, पहले क्वेश्चन समझो। Four raise to the power minus three यानी कि फोर यहां पर क्या है, बेस है, ठीक, और ये आपकी एक्सपोनेंट है, माइनस थ्री की आपकी एक्सपोनेंट है या पावर है। अब सुनो ध्यान से, क्या बोला उसने आपको, आपको कह रहा है कि express four to the power minus three as the as a power with the base two, मतलब पावर में कुछ भी हो, as the power, as the power मतलब पावर में कुछ भी हो लेकिन बेस कितना होना चाहिए, टू। तो ये फोर को हटा के आपको यहाँ बेस में टू आना चाहिए और यहाँ टू में कुछ ना कुछ पावर यहाँ पर लिखी होगी, ठीक, टू के ऊपर कुछ ना कुछ पावर लिखी होगी, ठीक। तो इसको हम कैसे करेंगे समझो जरा। सबसे पहले हमने क्वेश्चन लिखा four raise to the power minus three है। अब इसको क्या हम ऐसे नहीं ले सकते हैं, सुनो ध्यान से, ये फोर लिखा और फोर के ऊपर ब्रैकेट लगा के माइनस थ्री लगा दिया, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं सर। सुनो, इसका भी मतलब क्या है, फोर की पावर माइनस थ्री, इसका भी मतलब क्या है, फोर की power minus three, four raise to the power minus three, और ये भी क्या है, four raise to the power minus three, ठीक है ना। अब सुनो, बेस को आपको टू बनाना है, तो बच्चों एक बात बताइए, फोर को आप क्या लिख सकते हो, <coughs> फोर को आप क्या लिख सकते हो, टू इंटू टू, यस और नो भाई, टू टू जाई तो फोर होता है, तो four is equals to two into two. अब सुनो, टू का मतलब क्या होता है पता है आपको, ये जो टू है, टू का मतलब two raise to the power one होता है, और ये वाला जो टू है इसका मतलब two raise to the power one होता है, ठीक है ना। सो, यहां से क्या हो जाएगा, फोर इज इक्वल्स टू, भाई किसी भी नंबर की पावर वन वही नंबर होता है ना कि टू को टू टू द पावर वन लिख सकते हैं और टू को टू टू द पावर वन लिख सकते हैं। अब बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, आपको पता है, ठीक। बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, यानी कि वन प्लस वन टू, यानी कि two to the power two. Simple शब्दों में आपको पता होना चाहिए कि फोर को हम क्या लिख सकते हैं, two raise to the power two. कोई पूछेगा क्यों, तो बहुत आसान है, four is equals to two raise to the power two क्यों लिखा, क्योंकि इसका मतलब है भाई टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करो, टू इंटू टू और टू टू द फोर ही तो होता है, तो फोर को हम क्या लिखेंगे, two raise to the power two. तो यहाँ मैंने आपको साइड में करके दिखा दिया है, ठीक है, आपकी एनसीईआरटी बुक में यहाँ किया हुआ है, आप चाहो तो ऐसे साइड में दिखा सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो यहाँ भी मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने क्या किया, हमने ब्रैकेट को एज इट इज लगाया और ये वाले फोर की जगह पहले हमने लिखा टू इंटू टू, है ना, कुछ नहीं किया, अंदर जो फोर लिखा उसकी जगह टू इंटू टू और पावर में माइनस थ्री, ठीक। अब टू इंटू टू होता कितना है, मैंने आपको बताया, टू इंटू टू को आप क्या लिख सकते हो, टू स्क्वायर, ठीक। तो टू इंटू टू को हमने क्या लिखा, टू स्क्वायर। क्यों लिखा मैंने आपको बता दिया, क्योंकि टू इंटू टू का मतलब क्या होता है, टू का मतलब टू टू द पावर वन और टू का मतलब two to the power one, base same है, पावर ऐड हो जाएगी टू टू द पावर टू, ठीक है ना। नाउ अब ये पावर कितनी लगी है, यहाँ माइनस थ्री लगी है। <clears throat> तो कुछ नहीं किया हमने, बस फोर की जगह हमने टू का स्क्वायर लिख दिया, यानी कि टू टू द पावर टू लिख दिया है, ठीक, बहुत बढ़िया। अब सुनो, अब यहाँ हम एक लॉ लगाएंगे, कौन सा लॉ <clears throat> आपने पढ़ा था, a to the power m to the whole power n is equals to a to the power m into n, यानी कि a to the power m n, ये आपने पढ़ा था। सुनिए, यहाँ पर बेस है और इसकी कुछ पावर है और ब्रैकेट लगा के फिर उसकी होल पावर है, तो इन दोनों पावर्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं, बेस लिखेंगे और पावर्स को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। तो यही काम आपको यहाँ पर करना है। ये देखिए बेस लिखा हुआ है, ठीक, और यानी कि a to the power m की whole power, a raise to the power m whole raise to the power minus three है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसको इससे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे बस। तो टू टू द पावर में क्या हो जाएगा, टू इंटू माइनस थ्री, ये लीजिए। अब टू इंटू और ये माइनस थ्री को हम ऐसे ब्रैकेट में लिख देंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है बस पावर में, ठीक, और बेस आपका टू रहेगा। सो टू, अब ध्यान दें, टू इंटू माइनस थ्री कितना होता है बच्चों बताइए, टू इंटू माइनस थ्री ये तो सबको पता होगा, टू थ्री जा हो जाएगा सिक्स, और टू के आगे कोई साइन नहीं तो पॉजिटिव है नेगेटिव है, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, ठीक। चैप्टर नंबर वन पढ़ के आए हो गया आप, ठीक है ना। सो प्लस माइनस माइनस और two to the power minus six हो गया, यानी कि टू इंटू माइनस थ्री क्या हो गया माइनस सिक्स। तो ये देखिए बच्चों, ये आपका आंसर आ गया two raise to the power minus six, ठीक है। चेक कर लेते हैं क्या एनसीईआरटी में यही आंसर देता है, यस बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने four raise to the power minus three को बेस टू बनाकर लिख लिया। अब बेस पहले फोर थी, अब बेस कितनी हो गई, टू हो गई, और पावर में क्या आ रहा है माइनस सिक्स। वही हमने आपको बोला था कि पावर में कुछ भी आ जाए, पावर में माइनस सिक्स आ रहा है लेकिन बेस क्या होना चाहिए टू, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हो गई आपकी यहां पर ये बेस, ठीक, और ये क्या हो गई आपकी पावर हो गई, ठीक है स्टूडेंट्स। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ओके, तो इसको आप नोट कर लीजिए।
नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं हम लोग एग्जांपल नंबर फोर। कह रहा है simplify and write the answer in the exponential form. अब देखिए बच्चों, यहां पर जो आप आंसर करोगे मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं, ठीक है, डिफरेंट टाइप के हम लॉज यहां पर लगाएंगे, एक्सपोनेंट के लॉज, लेकिन जो आप आंसर करोगे वो आपको बेस कुछ भी हो लेकिन पावर में आपका पॉजिटिव नंबर आना चाहिए। अगर आप NCERT देखोगे वो इसी तरीके से आंसर करता है। फॉर एग्जाम्पल एक दो मैं बेसिक्स पहले आपके क्लियर कर दूं यहाँ पर। देखिए बच्चों, हमने क्या पढ़ा था, a to the power minus m is equals to one upon a to the power m, ठीक है, ये बात हम पढ़ के आए हुए हैं। यानी कि कहने का ये मतलब है कि अगर आपके पास कहीं पर two to the power minus three आ रहा है, ठीक, तो आप इसको क्या लिखोगे, one upon two to the power three लिख लोगे बस, और कोई बात मैं नहीं कहना चाहता हूँ। यहाँ पर टू की पावर में नेगेटिव नंबर है, यहाँ पर लेकिन टू की पावर में क्या है, पॉजिटिव नंबर, वन अपॉन में चला गया, कोई बात नहीं, ठीक है, बस यही मैं अपना आपसे बताना चाहता हूँ, ठीक। जैसे कि मान लो कहीं पर आ गया hundred to the power minus six, तो आप इसको क्या लिख के छोड़ोगे, one upon hundred to the power six, ठीक है, ये वाले लॉस है, ओके। तो बस यहाँ पे हंड्रेड की पावर पॉजिटिव आ गया, तो ये काम हमको करना है, ठीक, यानी कि कोई पावर अगर नेगेटिव आ रही होगी तो उसको हम पॉजिटिव में लिख के तब छोड़ेंगे, ठीक है ना। चलो अब देखो पार्ट वन पहले हम लेते हैं। सो पार्ट वन के आपका two raise to the power five divided by two raise to the power eight और होल पावर कितनी है, फाइव है, और इनटू में मतलब इस फंक्शन में, मतलब ये जो भी वैल्यू है इसमें मल्टीप्लाई कर रहा है क्या, two raise to the power minus five. अब ध्यान दें स्टूडेंट, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है अंदर two raise to the power five divided by two raise to the power eight, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक। तो समझो जरा इसमें कौन सा रूल लगेगा, देखना जरा, ये जो ब्रैकेट है इसको हमने ऐसे ही लगाया। अब एक बात बताओ, इतना तो आप लोगों को पता ही होगा क्या, देखिए two raise to the power five divided by two raise to the power eight अगर लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, ठीक है ना, तो इसका इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब यही तो होता है two raise to the power five, और ये जो डिवाइड है इसको हम ऐसे लगाते हैं और two raise to the power eight, यही तो मतलब है इसका, ठीक। यानी कि ये जो लिखा हुआ है जिसको मैंने येलो कलर से अंडरलाइन करा है, इसका मतलब है two raise to the power five, और ये वाले डिवाइड को, ये जो डिवाइडेड बाय है इसको हमने ऐसे लगाया और two raise to the power eight हो गया, ठीक, और होल पावर कितनी हो गई फाइव, और इनटू में क्या है, इनटू में two raise to the power minus five, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया। अब सुनो, अब इसमें लॉ लग जाएगा आपका, ठीक, इसमें आपका लॉ लग जाएगा, कौन सा लॉ लगेगा इसमें, ये जो चीज है two raise to power five upon two raise to power eight, इसमें लॉ लगेगा, कौन सा लॉ लगेगा, eight the power m by eight the power n is equals to क्या होता था, बेस सेम है और पावर अलग अलग है, है ना, एम और एन, ठीक, तो बेस सेम है पावर अलग अलग है, तो a raise to power m upon a raise to power n क्या होता था, a raise to power power को हम सब्ट्रैक्ट करते थे एम माइनस एन, यानी कि बेस तो वही रहेगा आपका, ठीक, बेस तो वही रहेगा आपका, ए और एम माइनस एन करेंगे तो a raise to the power क्या हो जाएगा, एम माइनस एन, ठीक।
ओके नाउ तो यहाँ पे आप इसको क्या लिखोगे, two raise to the power m minus n, यानी कि m की जगह क्या आ रहा है आपका फाइव और n की जगह आ रहा है आपका एट, ये लीजिए, यानी कि two raise to the power, अब बताओ फाइव माइनस एट कितना होता है, माइनस थ्री। क्यों सर? क्योंकि फाइव पॉजिटिव है, एट नेगेटिव है, प्लस माइनस माइनस साइन लगेगा बड़े नंबर का, तो एट माइनस फाइव कितना होता है थ्री, लेकिन साइन लगेगा बड़े नंबर का, so two raise to the power कितना हो जाएगा माइनस थ्री, ठीक है ना। तो बस यही चीज़ है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो यही चीज़ आपको यहाँ पर करनी है, ठीक। अब एक बात बता दूं, यहाँ पर इसके ऊपर होल पावर कितनी लगी हुई है फाइव, तो इसके ऊपर आपको पावर फाइव लगाते हुए चलना है बस, और कोई बात नहीं, ये ऐसे समझ गए, ठीक। तो यही काम मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ। A to the power m upon a to the power n, क्या हो जाएगा यहाँ पर a to the power m minus n, यानी कि फाइव माइनस एट, बेस सेम है, पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी फाइव माइनस एट, और इसके ऊपर ब्रैकेट के ऊपर ये जो होल पावर फाइव लगी है इसको लिखना भूल मत जाना, इनटू में two raise to the power minus five, correct. अब यहां से हो जाएगा आपके पास बच्चों नेक्स्ट स्टेप में देखिए two raise to the power five minus eight कितना होता है, माइनस थ्री होता है, ठीक। तो यहां आ जाएगा minus three and whole power कितनी आ रही है इसकी फाइव, और इनटू में क्या है two raise to the power minus five है, ये लीजिए, ठीक। Two raise to the power five minus eight क्या होता है माइनस थ्री, तो two raise to the power minus three and whole power क्या है फाइव है, ठीक। अब सुनो, अब इसमें एक लॉ लगेगा, इतना आप लोगों ने कर लिया होगा, अब ध्यान दें बच्चों, यहां पे एक लॉ लगेगा, देखो कौन सा लॉ लगेगा, अगर आपको याद हो तो आपने पढ़ा था क्या कि a to the power m to the whole power n होता है अगर, तो इसमें क्या होता है a to the power m into n, यानी कि पावर मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो m इंटू एन, ये वाला लॉ हम अगर लगाएं, ठीक। सो यहां से क्या हो जाएगा two raise to the power minus three to the power five, केवल इतने पोर्शन में देखो, ठीक। यहाँ पे क्या होगा two raise to the power powers multiply होंगे, यानी कि माइनस थ्री इंटू फाइव हो जाएगा भाई, m इंटू एन, ठीक। टू इंटू अब थ्री फाइव फिफ्टीन और ये माइनस ऐसा ही रहेगा, यानी कि माइनस फिफ्टीन, ठीक है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, ठीक है भाई। ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, माइनस प्लस क्या होता है माइनस होता है, मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो जो साइन माइनस प्लस बोलने में जो आ रहा है वही लगा देंगे, माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो माइनस का कितना हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। आपने चैप्टर नंबर वन में सब कुछ पढ़ा हुआ है, ठीक। तो यहाँ से क्या हो गया, ये ये पावर मल्टीप्लाई हो जाएंगी, तो आप इसको चाहो तो अपनी कॉपी में दिखा भी सकते हो। इसको देखो two raise to power m to the power n, m into n, यानी कि two raise to power minus three into five, और इंटू में ये जो लिखा है इसको भी हम ऐसे ही लिख देंगे, ये जो लिखा है इसको हम ऐसे ही लिख देंगे, ठीक। नाउ कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, जिस कलर से कर रहे थे उससे ही कर लेते हैं, ठीक। यहाँ से देखो टू रेज टू द पावर ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना, minus three into five into two raise to the power क्या था माइनस फाइव था, ठीक। तो इसको हम एज इट इज लिखेंगे। अब ध्यान दें यहाँ से क्या हो जाएगा टू रेज टू द पावर, ध्यान दें बच्चों थ्री फाइव होता है फिफ्टीन और ये माइनस ऐसे ही रहेगा, यानी कि माइनस फिफ्टीन और into two raise to the power क्या है माइनस फाइव है, ठीक, इतना हो गया। अब यहाँ फिर से हम एक लॉ लगाएंगे बेस सेम है, देख लीजिए बेस सेम है तो पावर क्या होती है ऐड हो जाती है भाई, a to the power m into a to the power n, a to the power m plus n. तो ये वाला लॉ अगर हम यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, चलो देखो जरा, अब हम कौन सा लॉ लगाने जा रहे हैं, लॉ साथ साथ कॉपी में नोट करते रहिएगा। अब हम लगाने जा रहे हैं eight the power m into eight the power n is equals to, base same है तो पावर ऐड हो जाएगी, यानी कि eight the power m plus n, ठीक, ओके। <clears throat> तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे देखो बेस सेम है ना, टू टू, तो पावर ऐड हो जाएगी, बेस सेम है eight the power m eight the power n, तो बेस को तो हम ऐसे ही लिखेंगे जैसे यहाँ पर हमने ए को ऐसे ही लिखा एम प्लस एन कर दिया, तो ए की जगह टू आ रहा है, यहाँ बेस में क्या आ रहा है टू आ रहा है, पावर को ऐड कर देंगे, ठीक। पावर में क्या आ रहा है, एम की जगह माइनस फिफ्टीन और एन की जगह माइनस फाइव, ठीक, एम प्लस एन, यानी कि एम की जगह माइनस फिफ्टीन और प्लस एन की जगह क्या आ जाएगा आपका <clears throat> माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए एम प्लस एन, एम की जगह माइनस फिफ्टीन और प्लस प्लस एन की जगह क्या आ रहा है माइनस फाइव, लेकिन ध्यान रखेंगे प्लस के बाद बच्चों यहाँ क्या आ रहा है माइनस फिफ्टीन, ठीक है ना, सॉरी प्लस के बाद यहाँ माइनस फाइव आ रहा है, तो आपको क्या करना है इस माइनस फाइव को ब्रैकेट में रखना है, ठीक। अब देखिए यहाँ से आएगा टू टू द पावर, अब देखो ये माइनस फिफ्टीन तो ऐसे ही रहेगा, और देखिए प्लस माइनस क्या होता है माइनस, देखो प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ माइनस फाइव आएगा। अब सुनो यहाँ से क्या आ जाएगा टू रेज टू द पावर, अब ध्यान दो बच्चों, देखो ये भी नेगेटिव है ये भी नेगेटिव है, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, और साइन लगेगा बड़े नंबर का, ठीक है, सुन लिया, माइनस माइनस प्लस साइन लगेगा बड़े नंबर का, ओके। तो इन दोनों को ऐड कर देंगे, 15 प्लस 20 माइनस माइनस प्लस होता है ना, तो 15 प्लस 5 20 हो जाएगा, 15 प्लस 5 भाई माइनस माइनस प्लस 15 प्लस 5 20, और साइन लगेगा बड़े नंबर का, इन दोनों में से बड़ा कौन है 15, 15 का साइन कैसा है नेगेटिव, ये लीजिए, ठीक। लेकिन मैंने आपको बोला था कि हमको आंसर ऐसा नहीं छोड़ना है, अगर आप NCERT में देखोगे तो आंसर ऐसा नहीं छोड़ा गया, हमने आपको कहता था टू रेस पावर माइनस ट्वेंटी आ गया, ठीक है ना। अब इसको हमें पॉजिटिव बनाना है, तो अब हम कौन सा लॉ लगाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, इतना कॉपी कर लीजिए, वीडियो पॉज करके बच्चों कॉपी कर लें इतना फटाफट, या मैं आपको यहीं पे बता दूं साइड में। अब हम लॉ लगाएंगे यहाँ पर, हमने अभी अभी आपको बताया था eight the power minus m क्या होता है is equals to eight the power one upon eight the power m होता है। बस यही काम हम यहाँ पर भी करेंगे, ध्यान से चेक कर लो बच्चों, eight the power minus m is equals to ये वन अपॉन में जाएगा, पावर पॉजिटिव हो जाएगी, two raise to the power twenty. Okay students, one upon two raise to the power twenty, this is your final answer of part one. ठीक है स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए फटाफट, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए बच्चों, कर लिया? चलो अब हम करेंगे इसका पार्ट टू। ठीक है, चलिए सो पार्ट टू इसका मैं करता हूं। चलो minus four raise to the power minus three into five raise to the power minus three into minus five raise to the power minus three. अब ध्यान दें बच्चे, देखो इस क्वेश्चन को करने के दो तीन तरीके हैं, ठीक है ना।
दो तीन तरीके हैं, ठीक है, दोनों तरीके मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको NCERT वाला तरीका बता रहा हूं, ठीक है ना, समझो। देखो बच्चों, हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि अगर बेस हमारे अलग अलग हो और पावर सेम हो जाए, सुन लो ध्यान से, बेस अलग अलग हो, यानी कि ए की पावर m है और बी की पावर m है, बेस है अलग अलग, यहाँ ए यहाँ बी है, और लेकिन पावर सेम है, तो क्या करते हैं, जिनको नहीं पता है सुन ले ध्यान से, तो क्या करते हैं, बेस अलग अलग है, ये देखो ना बेस में ए है और यहाँ बेस में बी है, लेकिन पावर सेम है। सही मैंने बोला, बेस अलग अलग है पावर सेम है, ठीक। तो कुछ नहीं करना, आपको दोनों बेस को मल्टीप्लाई कर देना है और ब्रैकेट लगा के ये पावर को ऊपर चढ़ा देना है इस तरीके से, ठीक। ए इंटू बी करके होल पावर एम लिख देंगे, बस खत्म। अब यही जो रूल है बच्चों, ये यही जो रूल है ये लागू होता है तीन नंबर पे भी, चार नंबर पे भी, पांच नंबर पे भी, कितने भी नंबर हो, ठीक। तो अगर a to the power m into b to the power m into c to the power m होता है तो यहां से क्या हो जाएगा, a into b into c whole power m students, okay. देख लीजिए बच्चों, बेस अलग अलग हैं तो सारे बेस को मल्टीप्लाई कर दीजिए, a into b into c, और होल पावर क्या लगा देंगे, क्या जो पावर है, पावर सेम होनी चाहिए, लेकिन ध्यान से सुन लो, पावर एम एम एम, ये बहुत आसान है, चेक कर लो। यहाँ पे बेस अलग है, माइनस फोर है, यहाँ फाइव है और यहाँ माइनस फाइव है, तीनों बेस अलग है लेकिन पावर सेम है स्टूडेंट्स, कुछ नहीं करना है, सारे नंबर को उठा के यानी कि सारे बेस को मल्टीप्लाई कर दो, सारे बेस को a into b into c, ठीक। तो क्या करेंगे यहाँ, सबसे आसान तरीका यही है, NCERT वाला ही सबसे आसान तरीका है, ठीक। तो सारे बेस को मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि माइनस फोर को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, फाइव से, और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, माइनस फाइव से। अब यहाँ देखो मल्टीप्लाई कर रहे हो ना तो ब्रैकेट लगा देना, क्योंकि क्रॉस का और माइनस का साइन साथ साथ नहीं आता है, ठीक। तो माइनस फोर इंटू क्या हो जाएगा, देखो ये ए और ये बी और ये सी, ठीक, तीनों हमने क्या कर दिया, तीनों को मल्टीप्लाई करा और इसके मल्टीप्लीकेशन में होल में पावर कितनी चली जाएगी, माइनस थ्री, क्योंकि यहां भी माइनस थ्री, यहां माइनस थ्री, यहां माइनस थ्री, ये लो, जैसे कि यहां पर होल पावर में एम चला गया था, ठीक, यहां भी एम था, यहां भी एम था, यहां भी एम था, ठीक। अब सुनो, अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, this into this कितना हो जाएगा सर, माइनस फोर इंटू फाइव कितना होता है बताइए, माइनस ट्वेंटी होता है सर। माइनस फोर इंटू फाइव कितना हो जाएगा चेक कर लो, फोर फाइव का होता है ट्वेंटी, यस सर, फोर नेगेटिव का है और फाइव पॉजिटिव, माइनस प्लस क्या होता है माइनस, ये लीजिए भाई, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है तो माइनस में ही तो आएगा आंसर, ठीक है। सो इन दोनों की जो मल्टीप्लीकेशन है, इन दोनों की, ये तो माइनस ट्वेंटी हो गई, यस सर, और इंटू लगा हुआ है तो इंटू लगा देंगे, और ये माइनस फाइव है, यस सर, ठीक, और यहाँ ब्रैकेट हमने ये वाला बंद कर दिया और पावर में कितनी माइनस थ्री, ठीक है बच्चों। इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन सर ये रहा सर, और ये वाला इंटू यहाँ उतारा सर, और माइनस फाइव को यहाँ कॉपी किया सर, और ये करली ब्रेसेस ऐसे ही लगा दिया, ये वाला जो लगा हुआ था, ठीक, और whole power minus three whole power minus three लिख दिया। अब सुनो, अब माइनस ट्वेंटी है ये, ठीक है बच्चों, और ये क्या है आपका माइनस फाइव है, minus twenty into minus five क्या होता है, दो नेगेटिव नंबर अगर मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आंसर पॉजिटिव में आता है सर, यस सर, ठीक। माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, चेक कर लीजिए, माइनस कितना है ट्वेंटी इंटू में माइनस फाइव, ठीक, माइनस माइनस आंसर आएगा प्लस में। आप बड़ा छोटा नंबर नहीं देखेंगे, वो तो एडिशन सब्सट्रैक्शन में देखते हैं, ठीक। मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में अगर माइनस माइनस मुंह में बोलने में अगर प्लस आ रहा है तो आंसर भी प्लस में आएगा, ठीक। तो माइनस माइनस प्लस यानी कि प्लस का क्या आ जाएगा हंड्रेड, भाई ट्वेंटी इंटू फाइव करोगे तो हंड्रेड आ जाएगा, ठीक। तो यहां से कितना आ जाएगा बच्चों, ये करली ब्रेसेस में देखिए हंड्रेड आ गया, ठीक, और पावर में ऊपर कितना लगा हुआ है माइनस थ्री, ठीक है स्टूडेंट्स। इसका मतलब ही क्या हो गया, इसका मतलब ही हो गया कि hundred raise to the power कितना हो गया माइनस थ्री। अब मैंने आपको बोला था किसी भी पावर की, किसी भी नंबर की पावर में अगर नेगेटिव नंबर आए तो उसको पॉजिटिव करना है, कौन से रूल से, ये वाले a to the power minus m को one upon a to the power m लिख सकते हैं, तो इसको हम क्या लिखेंगे वन अपॉन भाई a to the power minus m is equal to one upon a to the power m। कुछ नहीं करना है, वन अपॉन में, वन अपॉन में हम क्या करेंगे हंड्रेड की पावर माइनस थ्री की जगह प्लस थ्री कर देंगे। This is your final answer. आप NCERT से बच्चों मैच कर सकते हैं, ठीक है ना, ओके। सो ये इस क्वेश्चन को करने का पहला तरीका था। दूसरा तरीका क्या मैं कर सकता हूँ, नहीं, देखो दूसरा मैंने आपको बोला था लेकिन नहीं कर सकता हूँ, पता है क्यों, सुनो मैंने देखा नहीं था, I am sorry, मैंने सोचा ना बेस सेम है ये, लेकिन बेस सेम नहीं है यहाँ पे। अगर बेस सेम होती तो a to the power m into a to the power n is equal to a to the power m plus n लगा देते, बेस कहाँ सेम है, मेरी नजरें थोड़ी सी आ नहीं पाई यहाँ पर, ये प्लस है और ये माइनस है ना, तो बेस में प्लस फाइव है माइनस फाइव है, कोई भी बेस नहीं सेम है, तो यही तरीका है, ठीक है स्टूडेंट्स। इसको आप लोग कर लीजिए, फिर मैं चलता हूँ पार्ट थ्री की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, पार्ट थ्री की तरफ, ओके कर लीजिए, कर लिया। चलो अब देखते हैं बच्चों हम लोग की पार्ट थ्री को हम लोग कैसे हैंडल करेंगे यहाँ पर, ठीक है। नाउ आ जाइए पार्ट थ्री में स्टूडेंट्स। सो आपको पार्ट थ्री में कहता है one upon eight into three raise to the power three की पावर क्या है माइनस थ्री है। देखो बच्चों ज़्यादा टेंशन है नहीं यहाँ पर, मैं आपको बता दूं बहुत आराम से हो जाएगा ये सवाल। देखो वन अपॉन में जो एट लिखा हुआ है, ठीक, इसको आप क्या लिख सकते हो, बात समझो एक बार बताओ, आप एट को क्या लिख सकते हो, एट को क्या आप two into two into two नहीं लिख सकते हो, फैक्टर तो करने आते होंगे, इतना तो आता होगा आपको। एट को two into two into two कर सकते हो, यस सर कर सकते हैं। क्यों सर, क्योंकि टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट होता है, यस सर होता तो है, यानी कि एट की जगह आप क्या लिख सकते हो टू। अब देखो टू का मतलब टू टू द पावर वन होता है, टू का मतलब टू टू द पावर वन होता है, और टू का मतलब टू टू द पावर वन होता है, ठीक। So eight is equals to क्या हो जाएगा, अब बेस देखो सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, पता है ये बात की नहीं, बेस सेम है तो कितने भी नंबर हो बेस में, अगर सेम है तो पावर ऐड कर दो, टू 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 सब बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी, यानी कि one plus one plus one कितना हो जाएगा टू टू द पावर थ्री. यानी कि कहने का मतलब है एट की जगह आप क्या लिख सकते हो two raise to the power three. Okay students, बहुत कॉमन सी बात है ये, आपको पता है, टू थ्री ज़ा सिक्स मत कर देना।
Two raise to the power three का मतलब ही, two raise to the power three का मतलब ही क्या होता है, टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करो, यानी कि two into two into two. तो बस यही चीज़ है, एट को आप two into two into two यानी कि two raise to the power three लिख सकते हो, ठीक। तो यही काम हमने यहाँ पर किया। क्या किया हमने, इसको ऐसे पहले ब्रैकेट में बंद कर लिया, ठीक। फिर हमने बोला कि भाई वन अपॉन, अब एट की जगह आपने क्या लिखा, two raise to the power three, ये लीजिए क्या दिक्कत है, इंटू में three raise to the power minus three, कुछ नहीं किया है, ये वाला वन ऐसे ही कॉपी किया, यस सर। एट की जगह हमने क्या लिखा है, two raise to the power three लिखा है। अब बच्चों ध्यान से चेक करें, क्या देखिए ये बात आपने कॉपी कर ली होगी यहाँ से, ठीक। अब सुनो, अब आपने बच्चों ये वाला रूल पढ़ा है ना, ये वाला कौन सा सर, ये वाला आपने रूल पढ़ा हुआ है क्या, ये वाली बात मैंने आपको बताई थी, a raise to the power minus m is equals to क्या होता है, one upon a to the power m, ठीक है। अब सुनो, कुछ नहीं करना है, हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं कि भाई ये जो चीज है ये इसके इक्वल है, यानी कि a raise to the power m जो है वो किसके इक्वल है, a raise to the power minus m के, यस सर, यस सर। तो एक बात बताओ, one upon two raise to the power three किसके इक्वल होगा, हम्म बताओ। ये वन अपॉन में a raise to power m a to the power minus m होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, ए की जगह क्या है टू और एम की जगह क्या है थ्री, तो थ्री जाएगा यहाँ लेकिन माइनस में हो जाएगा, बस one upon two to the power three यहाँ जाएगा, ये ऊपर जाएगा ऐसे, two to the power three multiply करेगा वन में, है ना। तो वो सब आपको ध्यान नहीं देना, बस आपको रूल ध्यान देना है। ये हो जाएगा कितना, two raise to power minus three, ठीक। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको आप क्या लिखोगे, इस पूरे की जगह आपने क्या लिखा, two raise to the power minus three, और इंटू को आपने ऐसे ही कॉपी कर लिया, और यहाँ पर क्या है, three raise to the power minus three, ये लीजिए, ठीक। अब two raise to the power minus three को आप ब्रैकेट लगा के भी लिख सकते हो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Two raise to the power minus three, यहाँ ब्रैकेट लगा दो, क्या दिक्कत है, और three raise to the power minus three. अब सुनो, अब हम कौन सा लॉ लगाएंगे, बेस अलग अलग है लेकिन पावर क्या है, सेम है, ठीक। तो अभी अभी हमने जो लॉ पढ़ा था बच्चों उसको ही हम यहाँ अप्लाई कर देंगे। कौन सा लॉ पढ़ा था हमने, यहां से देखिए हमने पढ़ा था कि भाई a raise to the power m into b raise to the power m, अगर बेस अलग अलग है लेकिन पावर सेम है तो बेस को मल्टीप्लाई कर दीजिए और पावर में क्या लगा दीजिए, जो पावर आपको कॉमन दिख रही दोनों में, ठीक। तो यही काम हम यहां पर करेंगे। देखो बेस क्या है आपकी ए और बी, ए की जगह टू और बी की जगह क्या है थ्री, ठीक। तो बेस आपकी अलग अलग है लेकिन पावर आपकी क्या है, सेम है। तो हम क्या करेंगे, बेस को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि ए की जगह टू और बी की जगह थ्री, टू इंटू थ्री, और पावर में कितना आ जाएगा, जो कॉमन पावर है, ये लो खत्म, ठीक। अब यहां से क्या होगा, टू थ्री का होता है आपका सिक्स और पावर में कितना है माइनस थ्री। अब फिर से वही काम करना है, ये वाला लॉ लगा दोगे क्या, a to the power minus m is equals to क्या होता है, one upon a to the power m. तो एक बार बताओ, six raise to the power minus three three है, है ना, कितना हो जाएगा यहाँ पर one upon six raise to the power three, ये लीजिए। तो यहाँ से आ जाएगा one upon six raise to the power three, ठीक है स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी से चेक कर लीजिए, यही आपका यहाँ पर आंसर है, ठीक। अब हम करेंगे पार्ट फोर्थ को, इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों, फटाफट सॉल्व कर लें स्टूडेंट्स, कर लिया है। चलिए अब फोर्थ पार्ट देखिए, minus three raise to the power four into क्या है, five upon three raise to the power four, okay ये है। अब यहां से आप क्या कर सकते हो स्टूडेंट्स, ओके अब ध्यान दो जरा, हम यहां से क्या कर सकते हैं देखते हैं, देखिए ओके नाउ देखो बच्चों, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि थोड़ी सी मैं आपको प्रैक्टिस कराना चाहता हूं इस क्वेश्चन में, ध्यान देंगे। देखिए देखिए बात समझिए, अगर कोई नेगेटिव नंबर लिखा है, ठीक, और उस नेगेटिव नंबर की पावर इवन है, सुन लो ध्यान से पहले, देखो मान लो कोई नेगेटिव नंबर लिखा है और इसकी पावर में इवन नंबर है, कैसा है, इवन नंबर है, ठीक। अच्छा तो पता है ये आप नेगेटिव साइन हटा सकते हो यहां से और इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो। हाँ फिर से सुन लो और बताओ एग्जांपल, जैसे कि मान लो लिखा है माइनस सेवन और raise to the power eight लिखा हुआ है, तो नेगेटिव नंबर है यहाँ अंदर, ठीक, माइनस सेवन है, यस सर है तो ठीक, तो नेगेटिव नंबर की पावर में यहाँ इवन आना चाहिए। इवन नंबर क्या होते हैं आपको पता है, इवन नंबर होते हैं, पावर में इवन नंबर आना चाहिए, पावर में इवन नंबर आना चाहिए, पावर में इवन, इवन टू होता है आपका, ठीक, फोर होता है, सिक्स होता है, जो टू से डिविजिबल होता है, एट होता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आप ये माइनस का साइन यहाँ से हटा के ऐसे भी आप इसको लिख सकते हो। अब ये क्या बता रहे हो सर, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, अभी पता चल जाएगा, रुक जाओ। यानी कि अगर इसको हम लिखना चाहें, किसको, minus three raise to the power four को हम लिखना चाहें, पावर देखिए कैसी, इवन है, ठीक, ये नंबर कैसा है, नेगेटिव है, माइनस थ्री, तो कुछ नहीं करना, माइनस आप हटा सकते हो, इसको three raise to the power four लिख सकते हो। ये रूल आप पहली बात तो याद कर लो। अब मैं आपको बताना ऐसा क्यों होता है, ठीक, देखो देखो बच्चों ध्यान से समझो ऐसा क्यों होता है, वाई, क्यों का जवाब मिलेगा आपको यहां से कि अगर माइनस वन की पावर में कोई, सुन लीजिए ध्यान से बच्चों, माइनस वन की पावर में अगर कोई इवन नंबर होगा, जैसे माइनस वन की पावर टू होगा तो आंसर वन आएगा। क्यों सर? क्योंकि माइनस वन की पावर टू का मतलब क्या होगा, माइनस वन को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। अब आप चेक कर लो, माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और वन इंटू वन हो जाएगा वन, यानी कि प्लस वन, यानी कि वन आ जाएगा, ठीक। और दिखाऊं, इवन माइनस वन की पावर में इवन नंबर है तो यहाँ दिखा रहा हूँ, ऑड का यहाँ दिखा रहा हूँ, और ये रूल आज के बाद भूल मत जाना, ठीक है। इसको आप अपनी कॉपी में नोट करिए, याद करिए। जैसे कि माइनस वन की पावर अगर ऑड नंबर होती है, यहाँ मैं ऑड नंबर वाले लिख रहा हूँ, समझ लेना पहले कॉन्सेप्ट समझ लेना है ना, रटना मत। और यहाँ पे माइनस वन की पावर में इवन होगा अगर, ठीक, तो माइनस वन की पावर में इवन है तो हमेशा आंसर प्लस वन आएगा, लेकिन माइनस वन की पावर में अगर ऑड नंबर है तो हमेशा आंसर माइनस वन आएगा। देखो कैसे, माइनस वन की पावर थ्री है तो इसका मतलब क्या होगा, माइनस वन को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, minus one into minus one into minus one, ठीक। अब सुनो, इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन तो कितनी हो जाएगी, plus one minus minus plus one into one one, into में ये बचा माइनस वन। अब देखो ये क्या आपका? प्लस वन है, ये प्लस है और ये माइनस है, plus minus minus one into one is one, तो माइनस वन आया। इसका मतलब माइनस वन की पावर माइनस वन की पावर थ्री कितना आ गया, माइनस वन आ गया, ठीक, समझे। अब यहाँ पे आ जाओ, मान लो मैंने लिया होता माइनस वन की पावर फोर, ठीक, तो इसका क्या मतलब होता, माइनस वन को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, minus one into minus one into minus one into minus one, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन कितनी होगी, अभी भी पढ़ाया था minus one into minus one plus one होता है, तो ये दोनों प्लस वन हो जाएगा। फिर ये वाला मल्टीप्लाई यहाँ कॉपी करेंगे और इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन वन हो जाएगी। अब वन इंटू वन वन ही तो होता है, ठीक। तो फिर से माइनस वन की पावर फोर कितना आ गया, वन आ गया, और पावर में फोर कितना है, इवन है, ठीक। यहीं पे ऑड का एग्जाम्पल लीजिए, मान लीजिए अगर मैं माइनस वन की पावर में फाइव ले लेता, ठीक, तो क्या हो जाता, तो क्या हो जाता, यहाँ से चेक कर लो, यहाँ से होता minus one into minus one into minus one into minus one, ठीक, इंटू में माइनस वन। ओके स्टूडेंट्स, तो देखो ये दोनों माइनस वन माइनस वन तो प्लस वन हो जाते इंटू में, ये दोनों minus one minus one plus one हो जाते इंटू में, ये माइनस वन अकेला यहाँ बच जाता। अब ये दोनों वन इंटू वन वन हो जाते और इंटू में माइनस वन बच जाता। अब वन इंटू माइनस वन क्या होता है, माइनस वन होता है। तो देखा माइनस वन की पावर फाइव क्या आ रहा है, फिर से माइनस वन। यानी कि अब आप जनरल आप रूल याद कर लीजिए कि माइनस वन की पावर अगर इवन नंबर होगा तो आंसर प्लस आएगा, माइनस वन की पावर में अगर ऑड होगा तो आंसर क्या आएगा, माइनस में आएगा। मैं आपसे सवाल करता हूँ, ठीक है, फिर आप मुझे जवाब दो पहले, फिर इस सवाल पे भी चलते हैं, ठीक है। पहले कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है बच्चों, ठीक है। सुनो, देखो जैसे कि हमने आपको बोला माइनस वन की पावर नाइन, अब बताओ क्या आएगा, नाइन कैसा नंबर है, ऑड, ऑड है तो आंसर कैसा आएगा, नेगेटिव में आएगा, माइनस वन, ठीक। और यहीं पे माइनस वन की पावर ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक, ट्वेंटी फोर इवन नंबर है भाई, इवन है, टू से डिवाइड हो जाता है ना, इवन है, तो ये इवन नंबर है, तो आंसर चुपचाप प्लस वन लिख दोगे, बस खत्म, ठीक। अब आई थिंक आपको समझ में आएगा। एक तो ये बात आपको बतानी, दूसरी ये बतानी मुझे आपको इस क्वेश्चन को करने से पहले कि अगर आपके पास बच्चों कोई नेगेटिव नंबर है, जैसे कि माइनस फाइव है, पता है, तो उसको आप क्या लिख सकते हो, माइनस वन इंटू फाइव लिख सकते हो। यस सर, कुछ गलत नहीं कह रहा हूँ, चेक कर लो, ये माइनस में प्लस में, भाई माइनस और फाइव कैसा है आपका, प्लस में, ठीक है स्टूडेंट्स। सो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस और five into one is five, by five into one is five, minus five आ जाएगा, ठीक। अब मान लो आपके पास माइनस सेवन होता तो क्या करेंगे, माइनस वन इंटू में सेवन, ठीक, बस माइनस सेवन को माइनस वन इंटू सेवन, तो minus plus minus one into seven seven, इसलिए लिख सकते हैं, ठीक। तो सुनो, माइनस थ्री को क्या लिख सकते हो आप बताओ, इसको आप माइनस वन इंटू थ्री लिख सकते हो, यस सर। तो बस यही काम आपको यहाँ पर करना है। अब आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ध्यान से चेक करें, ये जो माइनस थ्री लिखा है, इसको आपने लिखना है माइनस वन इंटू थ्री, कुछ नहीं करना है। माइनस थ्री की जगह क्या लिखा, minus one into three, minus three की जगह माइनस वन इंटू थ्री, और पावर में क्या लगा है, फोर लगा है, ठीक, और इंटू में क्या है, five by three to the power four है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान दें, ये वाला जो माइनस वन लिखा है इसको ब्रैकेट में लिख लो, तो ये करली ब्रेसेस आ जाएगा बाहर, ये वाला ब्रैकेट चेंज हो जाएगा किसमें, करली ब्रेसेस में, और ये माइनस वन ऐसे आ जाएगा, ठीक, इंटू में थ्री और होल पावर फोर, कोई दिक्कत नहीं, minus one into three minus three हो जाएगा, वापस में पावर में फोर हो जाएगा, ठीक, बस कुछ नहीं किया, इसको ऐसे लिख लिया, ठीक है। अब देखिए बच्चों, यहाँ से हो जाएगा आपके पास इंटू में five by three raise to the power four होता है, ठीक है, ये दिया हुआ है हमें। अब यहां पर हम एक लॉ लगाएंगे, ध्यान से चेक करो, अगर आपको याद हो तो हमने आपको पढ़ाया था क्या, हमने आपको पढ़ाया था कि भाई a to the power m into b to the power m अगर होता है, यानी कि बेस अलग अलग है पावर सेम है, तो ये होता है क्या, a into b whole power m होता है। यस सर, होता तो है सर। इसका रिवर्स भी ट्रू है। रिवर्स का मतलब क्या होता है, अगर ऐसा दे दिया उसने आपको क्या कि a इंटू बी की होल पावर m, तो पता है क्या होता है, इसको आप ऐसा लिख सकते हो, यानी कि ये पावर इसको भी मिलेगी इसको भी, लेकिन शर्त क्या है, यहाँ मल्टीप्लाई होना चाहिए, ये शर्त है, ठीक। तो a to the power m, इसको आप b to the power m लिख सकते हो। तो बताओ मुझे, मैं आपसे एक दो सवाल पूछ रहा हूं, आप मुझे जवाब दीजिएगा। अगर यहाँ ऐसा लिखा है two into three to the power six लिखा है मान लो, तो ये पावर इसको भी मिलेगी इसको भी, बस यही बताना चाहता हूँ। Two to the power six into three to the power six. अगर आपके पास लिखा होता two into five raise to the power minus four, तो ये पावर इसको भी मिलती इसको मिलती, यानी कि two raise to the power minus four और इंटू में five raise to the power minus four, ये इसका मतलब होता है। तो एक बात बताओ, इसको आप क्या लिखोगे, ठीक है, थोड़ा ध्यान दो, इसको आप क्या लिखोगे, माइनस वन इंटू में ये जो लिखा हुआ है minus one into three whole power four है ना। अब बताओ ये पावर इसको भी मिलेगी और इसको भी मिलेगी, चेक कर लो यहाँ बीच में क्या है मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा माइनस वन की पावर फोर हो जाएगा इंटू में थ्री की पावर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। बस यही मैं आपको बताना चाहता था। और बच्चों माइनस वन की पावर फोर क्या होता है, वन होता है, क्योंकि माइनस वन की पावर में इवन नंबर है तो इसका आंसर प्लस वन आएगा, यानी कि वन आएगा, और इंटू में three raise to the power four, और आपको पता है वन अगर किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेगा तो आंसर उतना ही आ जाएगा, यानी कि one into three raise to the power four वापस कितना आ जाएगा, three raise to the power four हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बस यही चीज आपको यहाँ करके दिखानी है आपको अपनी कॉपी में, ठीक, और ये वाला लॉ लगाना है। पहले इतना कॉपी कर लो, वीडियो पॉज करके बच्चों इतना कॉपी कर लो, कॉपी करो वीडियो पॉज करके, क्योंकि ये वाला लॉ आपको लिख के वहां दिखाना पड़ेगा, ठीक है ना। कॉपी करिए फटाफट, कॉपी कर लीजिए स्टूडेंट्स, कर लिया कर लिया। चलो अब यही चीज मैं आपको यहां करके दिखा देता हूं आपकी कॉपी में, ठीक है ना। ओके सो चलो अब इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, करना कुछ नहीं है आपको, ये पावर इसको भी मिलेगी, इसको भी, यही चीज़ आप करके दिखा देना एग्जाम में। Minus one to the power four into three raise to the power four into, ये अभी ऐसे ही रहेगा, यानी कि five by three raise to the power four. अब ध्यान दें बच्चों, माइनस वन की पावर फोर प्लस वन होता है, यानी कि वन आ जाएगा, ये चीज़ वन हो जाएगी, इंटू में three raise to the power four into five by three raise to the power four और इज इक्वल्स टू, अब ध्यान दें one into three raise to the power four, one इसमें मल्टीप्लाई करेगा तो यही आ जाएगा, यानी कि three raise to the power four हो जाएगा, ठीक, और इंटू में five by three raise to five by three raise to the power four हो जाएगा, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, इतना कॉपी कर लीजिए पहले, वीडियो पॉज करके फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है। कॉपी कर लें स्टूडेंट्स। अब देखिए, अब बच्चों यहां से आपको क्या करना है, ध्यान से चेक करेंगे, यहां से हम लॉ लगाएंगे। कौन सा लॉ लगाएंगे सर? यस, देखो बच्चों, एक लॉ हमने पढ़ा था कि अगर हमारे पास ए टू the power m हो और b to the power m हो, ठीक, नहीं पढ़ा है तो पढ़ लो, <laughs> ठीक है, तो बेस अलग अलग है लेकिन पावर सेम है, तो कुछ नहीं करना है, ये इसको डिवाइड कर दो, ए को बी से डिवाइड कर दो, ए डिवाइडेड बी बाय बी और होल पावर क्या लगा दो, एम लगा दो, ठीक, यानी कि इसका रिवर्स भी ट्रू है। अगर हम इतना लिखें, कितना, a by b whole power m लिखें, है ना, a divided by b to the power m लिख दें अगर, तो पता है क्या होता है, ये पावर इसको भी मिलती है और इसको भी मिलती है सर, यानी कि a raise to the power m by b raise to the power m लिख सकते हो। यस सर लिख सकते हैं। क्या यही लगेगा यहां पर, क्या five by three whole power four है, तो बच्चों ये पावर इसको भी मिलेगी और इसको भी मिलेगी। यस सर, बेस अलग अलग है ना, ए बी ए बी, ए की जगह फाइव, बी की जगह क्या है थ्री, ए की जगह फाइव, बी की जगह थ्री, तो यहां हो जाएगा five raise to the power four by three raise to the power four. Yes sir, ठीक है। सो यहां से हो जाएगा बच्चों three raise to the power four into में ये पावर इसको भी मिलेगी, इसको भी मिलेगी, यानी कि five raise to the power four by three raise to the power four. Okay, इतना वीडियो पॉज करके कॉपी करें, पहले वो रूल्स कॉपी कर लें, यहाँ पे कॉपी कर लीजिए बच्चे फटाफट, स्टूडेंट्स कॉपी कर लें, वीडियो पॉज करके कॉपी करेंगे स्टूडेंट्स, कर लीजिए। अब देखो यहां से करने के दो तरीके हैं, ठीक, दोनों तरीके मैं आपको बता देना हूं, ध्यान से चेक करो बच्चों। पहला तरीका तो ये है भाई, यहाँ पे देख लो, पहला तरीका बड़ा सीधा साधा तरीका है, three raise to the power four और five raise to the power four by three raise to the power four. देखो भाई जो नंबर ये है वही तो ये है, yes sir, three to the power four, three to the power four लिखा है, काट दो उठा के, खत्म। आंसर क्या आ रहा है, five raise to the power four आ रहा है, ठीक। आप अपनी एनसीईआरटी में चेक कर लो, यही आंसर आ रहा है आपका, ठीक, five raise to the power four आ रहा है, ठीक है। पहला तरीका आपको करना हो कर लो, कोई मार्क्स नहीं काटेगा। लेकिन दूसरा तरीका ये है कि आप लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से इनको दिखा दो। क्या दिखा दो, ये आप दिखा दो इसको, ध्यान से चेक करेंगे बच्चों। देखो आप इनको दिखा दो कि भाई three raise to the power four तो ऐसे ही है, और इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो five raise to the power four into one upon three raise to the power four. अब कुछ लोग नहीं समझ पाए होंगे, एक बात बताओ, ये जो चीज़ है इसको आप ऐसा भी तो लिख सकते हो। हाँ यस सर, क्यों सर? क्योंकि सर ध्यान से सुनो, देखो बेसिक क्लियर करना बहुत ज़रूरी है आपका, ठीक। देखिए इसको हम इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि five raise to the power four by three raise to the power four है। ये देखो इसको हमने लिखा five raise to the power four into one upon three raise to the power four, क्योंकि अगर इस five raise to the power four को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वापस इतना ही तो आएगा। भैया चेक कर लो, five raise to the power four into one, इन दोनों को इसको इससे मल्टीप्लाई तो करोगे ना तो आपको वापस इतना ही तो मिल जाएगा, और नीचे बचेगा क्या, five raise to power four into one, ये दोनों मिलके वापस यही तो बनाएंगे five raise to power four और अपन में three raise to power four, ठीक। तो इसलिए मैंने ऐसा लिखा। अब ऐसा क्यों लिखा, आपको दिखाने के लिए लिखा है ऐसा। ध्यान से चेक करिए बच्चों, ये चीज़ क्या होती, ये वाला रूल लगेगा आपका, ठीक। तो यहां से ये हो जाएगा आपका three raise to the power four into, अब ये थोड़ा हटा दे रहा हूं यहां से, ये आप समझ जाना, ठीक। इस क्वेश्चन में सीखने वाला बहुत कुछ था तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी बच्चों, ये कुछ ज़्यादा ही उधर चला गया, चलो जाने दो, देखा तो था ही आपने, ठीक। Three raise to power four into five raise to the power four into, अब ध्यान दें इस चीज़ को आप क्या लिखोगे भाई, चेक कर लो ना, one upon a raise to the power m को आप क्या लिखते हो, a raise to the power minus m लिख सकते हो, ये लिखा, इसको ऐसा लिख सकते हो, ठीक। तो one raise to the power one three raise to power four को आप क्या लिखोगे, three raise to power minus four लिखोगे, ठीक भाई, इसको आपने ये लिखा, ठीक। अब सुनो, ये three raise to power four और इसको साथ साथ ले आओ, ये तीनों मल्टीप्लीकेशन में, ठीक है ना, तो इनको आप पास पास ला सकते हो, ठीक है ना, ओके। यहाँ से देखो three raise to power four into three raise to power minus four into में five raise to power four, okay. अब सुनो, बेस से में पावर ऐड हो जाएगी, यानी कि three raise to the power four और प्लस माइनस फोर और इंटू में five raise to the power four, यहाँ से three raise to the power four और plus minus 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 four into five raise to power four is equals to three raise to power four minus four zero into में फाइव रेस टू पावर फोर। और हमने रूल पढ़ा है किसी भी नंबर की पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, यानी कि a raise to the power zero कितना होता है, वन होता है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो three raise to the power zero है इसका मतलब भी क्या होता है, वन होता है। यानी कि बच्चों three raise to the power zero की जगह आप वन लिखोगे, इंटू में five raise to the power four लिखोगे, और वन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वापस वही नंबर आता है, यानी कि one into five raise to power four वापस कितना हो जाएगा, five raise to the power four. तो इस तरीके से आपका ये आंसर देखिए हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। एनसीईआरटी ने क्या किया, एनसीईआरटी ने सीधे काट दिया था three raise to the power four से three raise to the power four, ठीक है, काट दो, इतना लंबा जाने की जरूरत नहीं है, ओके। तो I think आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। This is your final answer, note कर लीजिए।
नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं एग्जांपल नंबर फाइव। कह रहा फाइंड m such that या so that minus three raise to the power m plus one into minus three raise to the power five is equal to minus three raise to the power seven. अब देखो बच्चों, इसको भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप अपना एक कॉन्सेप्ट क्लियर करो पहले, ठीक। देखिए आपका कॉन्सेप्ट क्या है, इस क्वेश्चन के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, वो मैं आपको बताता हूँ फटाफट। देखिए यहाँ पर कॉन्सेप्ट लगेगा बच्चों आपका, एक दो क्वेश्चन पहले आप मेरे साथ सॉल्व कर लो बहुत आराम से, समझो। मान लो बच्चों यहाँ फोर लिखा है, ठीक, और four raise to the power m plus one लिखा हुआ है और सामने लिखा हुआ है four raise to the power two, ठीक। कुछ नहीं करना है, अगर यहाँ पर आपको बेस दिखाई पड़ रहा है एक बार यानी कि फोर, और यहाँ भी वही बेस दिखाई पड़ रहा है एक बार फोर, तो पता है अगर बेस सेम होती बोथ साइड तो पावर को इक्वेट कर दो आप, बस। यस सर, कुछ नहीं है, यानी कि ये जो पावर लिखी हुई है ये इसके इक्वल कर दोगे, m plus one is equals to क्या कर दो, टू कर दो, और यहां से m की वैल्यू निकाल लो। ये linear equation in one variable वाला चैप्टर बन जाएगा अब आपका, ठीक। M plus one, ये पावर को इक्वेट कर दो बस, m plus one is equals to two, okay. बस ये वाला वन उधर चला जाएगा और यहाँ से m की वैल्यू क्या आ जाएगी टू, और ये प्लस वन है तो माइनस वन हो जाएगा, यानी कि m की वैल्यू टू माइनस वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ये लीजिए, इस तरीके से सवाल करते हैं। लेकिन पता है यहाँ पे एक बात आपको ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है बात समझो बच्चों। कभी कभी क्या होता है, यहाँ माइनस फोर लिखा होता है, ये लीजिए, है ना, और पावर में यहाँ क्या है m plus one is equals to यहाँ फोर टू द पावर टू है। अब आप अब आप बच्चों ये ऐसे लिखा है, ठीक। अब क्या हम m प्लस वन को टू के इक्वल कर सकते हैं? अब क्या हम पावर को इक्वेट कर सकते हैं? नो सर, अब m प्लस वन टू के इक्वल नहीं होगा। क्यों बताओ? बेस अलग अलग हो गई। यहाँ पे देखो ना, ये तो माइनस फोर है और ये क्या है, फोर है। अब नहीं कर सकते हो, अब पावर को इक्वेट नहीं कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऐसा क्वेश्चन भी नहीं आएगा, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा, हम इसकी पावर को इक्वेट तभी कर सकते हैं जब जितना बेस इधर है उतना ही बेस इधर होना चाहिए, ठीक। एक दो सवाल कराता हूं तब समझ में आएगा। देखो मान लो दिया मैंने आपको minus two to the power m plus two is equals to minus two to the power three. अब बताओ पावर को इक्वेट कर सकते हैं? यस। क्यों? क्योंकि यहाँ बेस में क्या है माइनस टू और यहाँ भी बेस में क्या है माइनस टू, तो क्या हो जाएगा, ये जो पावर है आपस में इक्वेट कर सकते हो, यानी कि m plus two is equals to three कर सकते हो। टू चला जाएगा उधर तो m is equals to three minus two और थ्री माइनस टू वन होता है ना कि m की वैल्यू वन आ गई, ठीक। हर एक बार m वन आएगा जरूरी नहीं है, ठीक, m की वैल्यू कुछ भी आ सकती है, उससे मतलब नहीं। अब बताओ, बताना बच्चों, यहां पर अगर वो ऐसा देता minus two to the power m plus seven is equals to two to the power nine, अब बताओ क्या आप m प्लस सेवन को नाइन के इक्वल लिख सकते हो? अब क्या आप पावर को इक्वेट कर सकते हो? नो। अब ये दोनों इक्वल नहीं होंगे, m plus seven is not equals to nine. क्यों? क्योंकि यहाँ बेस क्या है माइनस टू और यहाँ बेस क्या है टू। बेस सेम होने चाहिए, याद रखिएगा, बेस क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, ठीक। बस, तो ये कॉन्सेप्ट पहले आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए।
ये कॉन्सेप्ट बच्चों कॉपी में नोट कर लीजिए, पहले कर लिया, चलो अब इस कॉन्सेप्ट के बेसिस पर हम क्या करेंगे, सवाल करेंगे। चलिए आ जाइए। अब ध्यान दें बच्चों, ये जो इसने इक्वेशन आपको दी हुई है, क्या minus three raise to the power m plus one और इनटू में minus three raise to the power m is equals to minus three raise to the power seven. अब देखो, अब इस क्वेश्चन में बच्चों, अब बच्चे बोलेंगे सर m प्लस वन को आप रख दो सेवन के इक्वल या m प्लस वन को फाइव के, ऐसा कुछ नहीं भाई। सुनो, पहले आप ये तो करो ना, जैसे कि यहाँ राइट हैंड साइड में माइनस थ्री दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में माइनस थ्री यहाँ पर ही है, यहाँ पर भी है, तो पहले माइनस थ्री को एक बार लिखो किसी भी तरीके से, कोई लॉ लगाओ। यहाँ पे दो बार आना, माइनस थ्री की पावर कुछ है और माइनस थ्री की पावर कुछ है, तो एक बार तो लिखो तब तो इक्वेट करोगे ना पावर्स को, ठीक। समझो बात समझो। देखो हम क्या करेंगे, इसका ये जो लेफ्ट हैंड साइड है, इस इक्वेशन का जो लेफ्ट हैंड साइड है, इसको हम कॉपी करेंगे यहाँ पे और समझेंगे इसके बारे में। बच्चों यहाँ लॉ लग जाएगा कौन सा, यहाँ लॉ लगेगा क्या, eight the power m into b the power n, क्या होता था, एट द पावर क्या होता था आपका, m प्लस एन होता था, ठीक है। Okay students, eight the power m into eight the power n, ध्यान देंगे बेस अगर सेम है तो पावर ऐड हो जाती थी, है ना। Eight the power m into eight the power n is equals to eight the power क्या होता था, m प्लस एन। अब यही काम यहाँ पर भी आप कर सकते हो, समझिएगा जरा। देखिए ए की जगह यहाँ माइनस थ्री, देखो यहाँ भी बेस ए और यहाँ भी बेस ए है ना, तो यहाँ पे बेस माइनस थ्री है और यहाँ पर बेस माइनस थ्री, कुछ नहीं करना है, बेस को ऐसे ही लिखना है और पावर को ऐड कर देना है m प्लस एन। अब m की जगह यहाँ क्या आ रहा है, m प्लस वन, तो हम क्या लिखेंगे, m प्लस वन हो गया m, और प्लस n की जगह क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है, ये लीजिए। कोई दिक्कत? कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, अरे भाई कुछ नहीं करना है, बेस को ऐसे ही लिखा, बेस सेम है और पावर को उठा के ऐड कर दो, ये वाली पावर इसमें ऐड कर देंगे, यानी कि m plus one plus five, बस, ठीक। तो माइनस थ्री की पावर अब क्या हो जाएगा, m प्लस वन तो ऐसे ही रहेगा, और क्या है प्लस में फाइव है, भाई ये ब्रैकेट हटा दो ना, क्या दिक्कत है, वो तो मैंने दिखाने के लिए लगाया था, ठीक। अब यहाँ से हो जाएगा minus three raise to the power, अब देखो m ऐसे ही रहेगा और प्लस वन प्लस फाइव क्या होता है, प्लस सिक्स, ये लीजिए। तो minus three raise to the power कितना हो गया, m प्लस सिक्स हो गया, ठीक। बस यही चीज़ है, तो जो मैंने आपको करके दिखाया था वही यहाँ पे कर दो आप। और, और का मतलब या तो इस इक्वेशन को हम क्या लिख सकते हैं, देखो बेस सेम है, अब यही आप अपनी कॉपी पे दिखाएंगे एग्जाम में, बेस को ऐसे लिखा, पावर को उठा के ऐड कर देंगे, यानी कि m प्लस वन और प्लस फाइव, ठीक। और इज इक्वल्स टू में ये जो लिखा है इसको हम ऐसे ही एज इट इज कॉपी कर देंगे, ठीक। और लॉ कौन सा लिखेंगे, ये वाला उनको लॉ हम लिख के दिखा देंगे, भैया बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, ठीक।
फिर और लिखेंगे, और का मतलब या तो इस स्टेटमेंट का ऐसा लिख सकते हो या तो ऐसा, कैसा जो लिखने जा रहे हैं, minus three raise to the power. अब बच्चों यहाँ से क्या हो जाएगा, एम तो ऐसे रहेगा, प्लस वन प्लस फाइव कितना होगा, प्लस सिक्स, जो आपको यहाँ करके दिखाया था वही यहाँ करके दिखा रहा हूँ। इज इक्वल्स टू में क्या हो गया, minus three raise to the power seven. अब देख लो बच्चों, इधर भी बेस में क्या है माइनस थ्री और इधर भी बेस में क्या है माइनस थ्री, तो बेस सेम है तो पावर को इक्वेट कर दोगे, इक्वल टू लगा है अगर बीच में और इधर भी जो बेस है वही इधर भी बेस है, तो इनकी जो पावर्स होंगी वो इक्वेट कर देंगे हम। यानी कि यहाँ पे अगर आप देखोगे बच्चों तो यहाँ पावर, चलो मैं ब्रैकेट लगा देता हूँ, ठीक, यहाँ पावर में कितना है m plus six is equals to, starting में जो रूल आपको बताया था अभी इस क्वेश्चन में, ठीक, तो ये एम प्लस सिक्स किसके इक्वल होगा, सेवन के, ये लो, ठीक। अब यहाँ से ब्रैकेट हटाओगे तो m plus six is equals to seven, ये एम प्लस सिक्स सेवन के इक्वल है। अब m plus six equals to seven, ये प्लस सेवन राइट में ट्रांसपोज करोगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक, ट्रांसफर करोगे मतलब, ठीक। तो यहाँ से m is equals to क्या हो जाएगा सेवन, और देखो ये प्लस सिक्स था, राइट में जाके माइनस सिक्स हो जाएगा, ये लीजिए m is equals to कितना आ जाएगा बच्चों, सेवन माइनस सिक्स कितना होता है, वन होता है। तो इस क्वेश्चन में जो m की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, वन आ गई। ओके स्टूडेंट्स, m की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर आपके पास, वन आ गई। ये आपका आंसर। अब कुछ बच्चे सोचेंगे m हमेशा वन आता है, नहीं भाई ऐसा जरूरी नहीं है m हमेशा वन आता है, m की जो वैल्यू आती होगी वो आप लिख देना, ठीक है ना। चलो इसको आप नोट कर लीजिए students. Now students example number six हम सॉल्व करेंगे, लेकिन एग्जाम्पल नंबर सिक्स सॉल्व करने से पहले बच्चों हम आपको एक रूल बताते हैं। देखो रूल बताते हैं हम आपको। देखिए बच्चों, जैसे कि five by four to the power minus two है, है ना, कुछ नहीं करना है, अगर ये पावर में नेगेटिव है आपका तो आप इसको रेसिप्रोकल कर दो बस, यानी कि हो जाएगा फोर बाय फाइव और इनको रेसिप्रोकल, फोर ऊपर चलेगा फाइव नीचे, और पावर कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, बस खत्म, ठीक, याद रखिएगा। <laughs> ओके, तो अब ये होता क्यों वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप पहले थोड़ी प्रैक्टिस कर लो। जैसे कि मान लीजिए मैंने आपको दिया one upon eight to the power minus three, कुछ नहीं करना है, वन अपॉन एट को आप क्या लिखोगे, एट अपॉन वन कर दो अंदर ही अंदर, और पावर नेगेटिव से क्या हो जाएगी, पॉजिटिव, खत्म, ठीक, पावर का साइन चेंज हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा एट अपॉन वन तो एट हो जाएगा और पावर में आ गया थ्री, बस यही इसका आंसर है। यानी कि एट की पावर थ्री अब जो भी होता होगा वो eight into eight into eight solve कर लेना। ये बात होती है इन जनरल, इन जनरल आप अपनी एनसीईआरटी बुक में भी देखोगे तो इस एग्जांपल के राइट में लिखा हुआ ये रूल, ठीक है। तो इन जनरल, जनरली क्या होता है कि a to the power a by b, a by b, जैसे कि ये था ना a by b whole to the power minus m अगर हो तो कुछ नहीं करना है आपको, इसको रेसिप्रोकल कर दोगे अगर, यानी कि इसको ए बाय बी को बी बाय ए लिख दो, बी बाय ए, बी ऊपर ए नीचे चलाएगा और होल पावर में एम माइनस एम की जगह क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा। ये लीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक। तो ये आपका रूल है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ये रूल होता क्यों है, थोड़ा सा मैं आपको एक दो एग्जाम्पल की हेल्प से पहले बता देता हूं कि ऐसा क्यों होता है, लेकिन स्टूडेंट्स आप इसको जनरली याद कर लोगे और बार बार आपको इसको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ये रूल आप दिखा देंगे, ठीक है ना, इन जनरल ये रूल आप याद कर लीजिए। देखिए अब ऐसा होता क्यों है, इसी एग्जाम्पल से समझते हैं, ये वाले से, ठीक। देखो वाई, इसका रीज़न, ठीक है, तो रीज़न में क्या होता है, जैसे ये लिखा है ना five by four to the power minus two, ठीक है बच्चों। अब देखो इसका क्या मतलब होता है, हमने पढ़ा हुआ था, हमने आपको कई बार बताया कि भाई ए बाय बी की होल पावर अगर एम है तो इसका मतलब ए पावर इसको मिलती है, इसको मिलती है, यानी कि ए की पावर एम हो जाएगा, बी की पावर एम हो जाएगा, सही है ना, ये बात हमने आपको बताई हुई है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये पावर इसको मिलेगी, इसको मिलेगी, यानी कि हो जाएगा five raise to the power minus two upon four raise to the power minus two, ऐसा हो गया। उसके बाद आपको पता है कि एक रूल पता है आपको कि a raise to the power minus m होता है one upon a raise to the power m, okay. तो इसकी जगह क्या हो जाएगा वन, इसकी जगह क्या हो जाएगा five raise to the power minus two की जगह हो जाएगा one upon five raise to the power two. भाई सामने लिख देता हूँ तब ज़्यादा समझ में आएगा आप, ठीक है। यहाँ पे देखो, देखो five raise to the power minus two का मतलब one upon five raise to the power two और अपॉन में four raise to the power minus two का मतलब one upon four raise to the power two, ये लीजिए, ठीक। अब आप देख लो क्या हो जाएगा, ये तो ऐसे ही रहेगा, ठीक, इतना तो आपको पता होगा, ये रूल आपने चैप्टर नंबर वन में पढ़ा है, a by b divided by c by d, ठीक। इसका मतलब क्या होता है, ए बाय बी तो ऐसे ही रहेगा और ये वाला जो डिवाइड है इसको हम ऐसे लगाएंगे और फिर क्या है सी बाय डी, तो हम लिखेंगे C by D. Next step में क्या करेंगे, ए बाय बी और यहाँ क्रॉस लगाएंगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी कि डी बाय सी, ठीक। तो यही काम आप यहाँ कर सकते हो। ये है आपका ए बाय बी, ये देखिए ए बाय बी और ये वाले डिवाइड को आप ऐसे लगाओगे और ये क्या है सी बाय डी, यानी कि one upon four to the power two, कुछ नहीं किया है, दिस डिवाइड का साइन बस ऐसे लगा दिया, divided by this divided by this, so this divided by this, ठीक। अब कुछ नहीं करना है, ये तो ऐसे ही रहेगा, यानी कि one upon five square divide की जगह क्रॉस लगाओगे ये रेसिप्रोकल होगा, यानी कि फोर स्क्वायर बाय वन। अब देखो four square into one, four square हो जाएगा क्योंकि किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करोगे उतना ही आ जाएगा, तो four square into one, four square upon में five square into one, five square, ये लो, ठीक, इतना आ गया। अब सुनो, अब आप ये वाला रूल्स रिवर्स लगाओगे, यानी कि ए की पावर एम अपॉन बी की पावर एम, अगर बेस अलग अलग है पावर सेम है तो उसको आप ऐसे लिख सकते हो ए बाय बी की होल पावर एम, तो यही रूल यहाँ पे लग जाएगा, बेस अलग अलग है यानी कि four upon five whole power कितना आ जाएगा टू, लो खत्म। यही बात तो मैंने आपको डायरेक्ट बताई थी क्या कि फाइव अपॉन फोर की पावर माइनस टू से चले थे, यहाँ से चले थे, यहाँ पहुंच गए सॉल्व करते करते, ठीक। तो फाइव बाय फोर की होल पावर माइनस टू को हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे, इसको रेसिप्रोकल कर दो, पावर का साइन चेंज कर दो, फाइव बाय फोर को क्या करोगे फोर बाय फाइव और पावर माइनस टू से क्या हो जाएगी प्लस टू हो जाएगी, ठीक है, बस खत्म। एंड इसी का रिवर्स भी ट्रू है, मतलब समझो, मतलब आपको किसी ने अगर ऐसा दे दिया इस ऐसा अगर किसी ने दे दिया भाई, मान लो फोर बाय फाइव की पावर प्लस टू दे दिया, कह रहा है इसको और क्या लिख सकते हो, कुछ मत करो, उसको रेसिप्रोकल कर दो और पावर का साइन चेंज कर दो बस। अब फोर बाय फाइव को फाइव बाय फोर लिखो, प्लस टू की जगह पावर में माइनस टू आ जाएगा बस, ठीक है ना, समझ गए ना। ओके, आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आएगी, कैमरे में दिख रहा है ये, दिख तो रहा है, समझ जाना, ठीक। ओके नाउ अब इसकी हमको वैल्यू निकालनी इस सवाल की, बहुत आसान है, इतना पहले वीडियो पॉज करके कॉपी कर लें, कॉपी कर लें बच्चे, वीडियो पॉज करके कॉपी कर लीजिए, कर लिया, चलो। तो अब ये रूल आपको बार बार दिखाने की जरूरत नहीं है बच्चों, ओके। बस अब आप सवाल करोगे सीधे सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन में कभी भी आप ये रूल दिखा दीजिएगा, ए बाय बी की whole power minus m is equal to b by a की पावर एम, ठीक। तो हमको उसने सवाल दिया two by three to the whole power minus two, तो हम कुछ नहीं करेंगे, टू बाय थ्री को रेसिप्रोकल करेंगे, यानी कि two by two by three, three ऊपर जाएगा टू नीचे रहेगा, थ्री बाय टू और माइनस टू की जगह प्लस टू हो जाएगा, बस खत्म, ठीक। अब हम रूल कौन सा लगाएंगे, अब हम रूल लगाएंगे कि भाई ए बाय बी की होल पावर अगर एम होता था तो उसका मतलब होता था a to the power m by b to the power m, यानी कि पावर इसको भी मिलती थी और इसको भी मिलती थी, ठीक। सो यहां से हो जाएगा ये पावर इसको भी मिलेगी और इसको भी मिलेगी, यानी कि three raise to the power two upon two raise to the power two, ठीक। अब बताइए three raise to the power two का मतलब थ्री इंटू थ्री होता है, थ्री टू ज़ा सिक्स मत कर देना, कई बार बता रहा हूँ। थ्री स्क्वायर का मतलब थ्री इंटू थ्री और टू स्क्वायर का मतलब टू को अपने आप से ही टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, यानी कि two into two. So answer क्या आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है और टू टू ज़ा होता है फोर, यानी कि आपका आंसर कितना आ गया स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी से आप चेक कर सकते हो नाइन बाय फोर। बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। Now students example number seven, okay. तो एग्जाम्पल नंबर सेवन में, एग्जाम्पल नंबर सिक्स में हमने आपको जो रूल बताया था, जो लोग यूट्यूब पे डायरेक्ट वीडियो देख रहे होंगे, तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स में हमने आपको एक रूल बताया था बच्चों, ठीक। क्या बताया था, नहीं बताया तो सुन लीजिए। A by b whole power अगर माइनस एम होता है, अगर यहाँ नेगेटिव पावर, तो कुछ नहीं करना आपको, इसको आप बी बाय ए लिख दो, ये लो बी बाय ए लिख दो और होल पावर एम लगा दो, कुछ नहीं करना है। ए बाय बी को आप बी बाय ए यानी कि इसका रेसिप्रोकल कर दो, बी ऊपर चला जाएगा ए नीचे आ जाएगा, बी बाय एम और होल पावर में पावर का साइन चेंज कर दो, माइनस एम है तो प्लस एम हो जाएगा, बस खत्म। माइनस एम की जगह एम लिख दो बस। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपके पास है number two by three whole power minus seven है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, टू बाय थ्री को आप लिखोगे थ्री बाय टू और होल पावर क्या भाई, थ्री ऊपर जाएगा टू नीचे आएगा और पावर माइनस सेवन की जगह प्लस सेवन यानी कि सेवन आ जाएगा, बस खत्म, यही रूल है, ठीक। तो इस रूल को फॉलो करते हुए ये आपका एक्सप्रेशन है बच्चों, ठीक। तो क्या एक्सप्रेशन है आपका, ध्यान देंगे, एक्सप्रेशन है आपका one by three whole power minus two minus one by two whole power minus three और यहाँ पे करली ब्रेसेस क्लोज है और डिवाइडेड बाय है बच्चों कितना, One upon four whole power minus two, ठीक, यानी कि इस पूरे इस पूरे वैल्यू में डिवाइड लगा रहा है कौन, ये number one by four minus two power minus two. अब देखो कुछ नहीं करना है, ये वाला करली ब्रेसेस ऐसे ही कॉपी किया। अब बताओ one upon three raise to the power minus two को क्या लिखोगे, बताओ one upon three raise to the power minus two को क्या लिखोगे, इसको रेसिप्रोकल कर दो, वन अपॉन थ्री को क्या लिखोगे, थ्री अपॉन वन, ये लो, और पावर कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव, भाई थ्री ऊपर गया वन नीचे आ गया, क्या दिक्कत है, ठीक, यही काम यहाँ करना है, थ्री ऊपर वन नीचे, तो थ्री बाय वन और होल पावर कितना, माइनस टू की जगह प्लस टू, ये वाला माइनस ऐसे ही कॉपी करेंगे और इसको भी यही कर देंगे, वन बाय टू की होल पावर माइनस थ्री को क्या लिखेंगे, two by one, two by one और पावर में माइनस थ्री की जगह क्या हो जाएगा, थ्री, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करके फिर डिवाइड का साइन लगा के, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, ध्यान देंगे, इसको क्या लिखोगे, वन बाय फोर को आप क्या लिखोगे, फोर बाय वन लिखोगे, ठीक, और पावर में माइनस टू की जगह टू आ जाएगा, यस सर, ठीक। अब ध्यान दें, एक रूल आपको और पता होना चाहिए, क्या सर, देखो बच्चों ये वाला रूल आपको पता होगा, ए बाय बी की होल पावर अगर m होता है तो पता है इसका मतलब क्या होता है, ये पावर इसको भी मिलती है इसको भी मिलती है, यानी कि a raise to the power m by b raise to the power m, ठीक। तो बस यही चीज हो रही है, कहने का मतलब है कि यहाँ पे देखो जरा, जैसे कि three upon one raise to the power कितना है, टू है, तो ये पावर इसको भी मिलेगी इसको मिलेगी, यानी कि three raise to the power two by one raise to the power two हो जाएगा, समझ गए होगे, ठीक। तो कितना आंसर आ जाएगा वो तो हम आपको यहाँ करके दिखाएंगे अभी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब आप देख लो बच्चों, कुछ नहीं करना है यहाँ पे, ये पावर इसको भी मिलेगी और इसको मिलेगी, तो क्या हो जाएगा थ्री स्क्वायर यानी कि three raise to the power two upon में one raise to the power two और माइनस, अब ये पावर वन टू को मिलेगी और थ्री को भी, यानी कि टू टू द पावर कितना हो जाएगा थ्री अपॉन में one to the power three, okay, divided by, अब यहाँ पे देखो ये पावर इसको मिलेगी और इसको मिलेगी, यानी कि four raise to the power two upon one raise to the power two, ठीक है स्टूडेंट्स, इतना हो गया। अब सुनो, अब कुछ रूल्स ध्यान रखेंगे, अपनी कॉपी में कुछ रूल्स ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये सब आप लोगों ने कर लिया होगा, इतना वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, पहले नोट करना है तो नोट कर लीजिए। अब देखिए कुछ रूल्स हैं, कुछ रूल्स हैं जो मैं पहले भी बता चुका हूँ, अगर आप मेरी क्लास अच्छी तरीके से फॉलो करते होंगे स्टार्टिंग से तो आपको पता होगा, फिर भी मैं आपको रिवीजन करा दूं। देखो बच्चों, वन अगर लिखा है, वन की पावर में कुछ भी लिखा हो, वन की पावर में सेवन लिखा हो, आंसर वन ही आएगा। वन की पावर में कुछ भी लिखा हो भाई, कुछ भी लिखा हो, पॉजिटिव नंबर लिखा हो, नेगेटिव नंबर लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, ठीक, वन की पावर में एनीथिंग लिखा हो, माइनस सेवन लिखा होता तब भी वन आता, ठीक। वन की पावर में अगर जीरो लिखा है तब भी वन आएगा, ठीक। वन की पावर में अगर टू बाय थ्री लिखा है तब भी वन आएगा, ठीक। वन की पावर में कुछ भी लिखा हो, पॉजिटिव इंटीजर, नेगेटिव इंटीजर या फ्रैक्शन में नंबर लिखे हो टू बाय थ्री, तब भी हमेशा वन आएगा, ठीक है ना।
ओके, सो बहरहाल आप इसकी बात ना ही करें तो सही है, बस ये सब हम इलेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है, उसको छोड़ो आप। आप ये देखो जरा, वन की पावर में क्या होता है बच्चों, कोई भी अगर पॉजिटिव या नेगेटिव इंटीजर या जीरो होता है तो आंसर हमेशा क्या आता है, वन आता है, ठीक। लेकिन ऐसा माइनस वन के साथ नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक। ऐसा माइनस वन के साथ नहीं है सर। माइनस वन की पावर में अगर इवन नंबर होगा, ये मैं आपको करके भी दिखा चुका हूँ स्टार्टिंग में लास्ट के एग्जाम्पल में, तब तो आंसर वन आएगा, प्लस वन आएगा। लेकिन माइनस वन की पावर में अगर ऑड नंबर होगा, ठीक, तब आंसर क्या आएगा, माइनस वन आएगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, मान लीजिए कि वन माइनस वन की पावर मैंने आपको दे दिया नाइन। अब बताओ नाइन क्या है, ऑड है, तो माइनस वन की पावर अगर ऑड है, ठीक, अगर वन की पावर नाइन होता, सुन लो ध्यान से, अगर ओनली वन की पावर नाइन होता तो वन आ जाता, मैं माइनस वन की पावर नाइन की बात कर रहा हूँ, तो नेगेटिव वन की पावर ऑड नंबर है तो आंसर माइनस वन आएगा, ठीक। माइनस वन की पावर अगर ऑड है तो आंसर माइनस वन आएगा। और माइनस वन की पावर अगर इवन है, मान लो यहाँ एट होता, एट एक इवन नंबर है, टू से डिवाइड हो जाता है तो प्लस वन आ जाता है, ठीक। ये सब रूल्स जस्ट मैंने आपको ऐसे ही बता दिया, नोट कर लीजिए इसको वीडियो पॉज करके फटाफट, नोट कर लिया, ठीक है। अब देखिए, अब आप यहाँ पे आ जाओ, ठीक, वापस से। तो बच्चों इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, चलो अब क्या करोगे, अब ध्यान से चेक करो, यहाँ से हो जाएगा, पहले भी मैं थ्री स्क्वायर को ऐसे ही रहने दे रहा हूँ, ठीक। अब बताओ वन का, या मैं आपको दिखा देता हूँ, चलो दिखाई देता हूँ। देखो थ्री स्क्वायर का मतलब क्या होता है, थ्री इंटू थ्री, ठीक भाई, इतना तो पता होगा ना, थ्री स्क्वायर का मतलब होता है थ्री इंटू थ्री, जो कि हो जाएगा नाइन, समझ गए। और वन स्क्वायर का मतलब क्या होता है, मैंने बताया वन की पावर कुछ भी होता है तो वन होता है, ठीक। सो थ्री के स्क्वायर की जगह आप नाइन लिखोगे, अपॉन में वन स्क्वायर की जगह वन, और माइनस टू की पावर थ्री का मतलब क्या होता है, two raise to the power three का मतलब टू इंटू थ्री मत कर देना, टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है अपने आप से, two into two into two, two two four eight, okay. So यहाँ से two raise to the power three कितना आ गया, एट अपॉन में वन का क्यूब है। अब मैंने आपको बताया ना वन का क्यूब भी वन ही तो आ जाएगा भाई, वन की पावर कुछ भी हो वन ही तो आता है, ठीक, ओके। तो वन का क्यूब का मतलब one into one into one यानी कि वन आ जाएगा, और डिवाइडेड बाय, अब बताओ फोर का स्क्वायर कितना होता है, फोर का स्क्वायर कितना होता है, फोर टू ज़ा एट मत कर देना, फोर फोर ज़ा होता है, यानी कि कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, सिक्सटीन, और अपॉन में वन का स्क्वायर कितना होता है, वन होता है, ठीक, ये हो गया। अब सुनो यहाँ से क्या हो जाएगा, इतना तो आपको पता होगा किसी नंबर में अगर वन डिवाइड लगा रहा है तो वही नंबर आ जाएगा sir, nine upon one nine होता है सर, और एट अपॉन वन एट होता है, यस सर, ठीक। सो यहाँ से देखो नाइन अपॉन वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, और माइनस एट अपॉन वन कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, और फिर डिवाइड लग रहा है। अब बताइए सिक्सटीन बाय वन कितना होता है, सिक्सटीन हो जाता है, बस सिक्सटीन बाय वन की जगह सिक्सटीन। अब सुनो nine minus one, sorry nine minus eight one होता है, तो यहाँ वन बचेगा, और डिवाइडेड बाय, ये करली ब्रेसेस था, इसको नॉर्मल ब्रैकेट में चेंज कर लिया, ठीक, डिवाइडेड बाय सिक्सटीन। अब बताओ ये क्या लिखा है, ये सिंपली वन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन ही तो लिखा है, ठीक। अब वन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन लिखो या वन बाय ये वाले डिवाइड को आप ऐसा भी लगा सकते हो, ठीक। वन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन को वन बाय सिक्सटीन भी हम लिख सकते हैं। So this is your final answer. Okay students, this is your final answer. बढ़ते हैं पार्ट सेकंड की तरफ। नाउ स्टूडेंट्स देखिए पार्ट टू देखिए, ठीक है ना। पार्ट टू में आपको क्या बोलता है, फाइव बाय एट होल पावर कितनी है, minus seven into eight by five whole power eight by five raise to the power कितना है, माइनस फाइव है, ठीक। अब सुनो, अभी अभी मैंने आपको एक रूल बताया था, उस रूल से भी आप कर सकते हो, आप इसको NCERT वाले तरीके से भी कर सकते हो। देखो रूल मैंने आपको ये बताया था कि a by b whole power अगर माइनस एम है तो आप क्या करोगे, इसको b बाय ए लिखोगे और पावर को पॉजिटिव कर दोगे, ठीक। तो यही काम आपको यहाँ करना है। देखिए five by eight raise to the power कितना है, माइनस सेवन है, तो आप इसको क्या करोगे, ये देखो एट बाय फाइव कर दोगे, है ना, फाइव बाय एट को एट बाय फाइव और raise to the power minus seven की जगह प्लस सेवन हो जाएगा, क्या दिक्कत है, ठीक। इतना आप कर लो, बट यहाँ ऐसा मत करो, बता रहा हूँ ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ध्यान से चेक करो। इसको हमने क्या किया, इसको हमने एट बाय फाइव, अब मैं NCERT वाले तरीके से नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ सेवन हो जाएगा, ठीक। इनटू में पहले मैं एक तरीका बता दूँ, फिर NCERT वाला तरीका भी बताऊंगा आपको, ठीक। तो ये क्या हो गया, रेसिप्रोकल हो गया, पावर पॉजिटिव हो गई, ठीक। Eight by five to the power seven into में eight by five to the power कितना है, माइनस फाइव है, ठीक, इतना हो गया। अब आप समझो, ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि ऊपर हमको एट एट मिल जाएगा, नीचे हमको फाइव फाइव मिल जाएगा, ठीक है ना। अब सुनो, इतना तो आप लोगों को पता होगा कि इसका क्या मतलब होता है, मतलब ये देखो eight by five whole power कितना है, सेवन है, तो पता है ये पावर इसको भी मिलती है, इसको मिलती है, यानी कि आप इसको लिख सकते हो eight to the power seven upon five to the power seven, ठीक। इसी तरीके से आप इसको भी हैंडल कर सकते हो कि इसको eight by five whole power चाहे नेगेटिव ही क्यों ना हो, माइनस फाइव है ना, तो ये पावर इसको भी मिलेगी, इसको भी मिलेगी, यानी कि eight raise to the power minus five हो जाएगा, अपॉन में अपॉन में ये माइनस फाइव इसको भी मिलेगा, यानी कि five raise to the power minus five हो जाएगा, ठीक, ओके। तो यही आपने काम किया, सेवन को इसको दिया, ये पावर इसको मिलेगी, इसको मिलेगी, तो eight to the power seven upon five raise to the power seven और इनटू में अब ये पावर इसको भी मिलेगी और इसको मिलेगी, ठीक, eight raise to the power minus five upon five raise to the power कितना हो जाएगा, माइनस फाइव, ठीक है स्टूडेंट। अब इससे क्या फ़ायदा सर, इससे ये फ़ायदा है, इतना मैंने इसलिए किया जिससे कि आप कौन सा लॉ लगा सको यहाँ पर, आप जिससे कि लॉ लगा सको बच्चों, आपने पढ़ा हुआ है eight the power m into eight the power n is equals to eight the power m plus n, है ना, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, ठीक। अब आप ध्यान से अगर चेक करेंगे यहाँ पर, सो ये देखो ये सब मल्टीप्लाई तो हो रहा है ना दोनों, तो दिस इंटू दिस, यानी कि हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं eight raise to the power seven into eight raise to the power minus five, हम ऐसा भी दिखा सकते हैं इसको अपॉन में, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे नीचे, भाई नीचे वाला नीचे वाले से, ऊपर वाला ऊपर वाले से, ठीक, five raise to the power seven into five raise to the power minus five, ये लो। अब ऊपर आप देख रहे हो ये वाला लॉ लग जाएगा, बेस से में पावर ऐड हो जाएगी, बेस एट है, एट है, पावर ऐड हो जाएगी, यानी कि एट टू द पावर कितना हो जाएगा, सेवन प्लस सेवन में ऐड करेंगे किसको, माइनस फाइव को। भाई eight raise the power m plus n, यानी कि seven plus minus five divided by नीचे कितना हो जाएगा, five raise to the power seven plus minus five. ये लो, ठीक, क्या मैंने सही किया, चेक कर लीजिए। ओके, बिल्कुल सही किया। सेवन में माइनस फाइव ऐड करेंगे, यानी कि seven plus minus five, base same है, पावर ऐड हो जाएगी, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगी। ठीक, यहाँ से हो जाएगा आपके पास eight raise to the power, अब देखो सेवन तो ऐसे ही रहेगा और प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, तो माइनस फाइव अपॉन फाइव ऐसे ही रहेगा बेस में, और पावर में क्या होगा, सेवन तो ऐसे ही है, ठीक, और प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, सो माइनस फाइव। अब यहाँ से ध्यान दें बच्चे, एट ऐसे ही रहेगा, सेवन माइनस फाइव क्या होता है, टू, अपॉन में फाइव ऐसे ही रहेगा, और सेवन माइनस फाइव क्या होता है, टू होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, अब आप ध्यान से चेक करोगे, यहाँ तक हम पहुंच गए, तो इसके आगे मैं सॉल्व करता हूँ, क्या आ गया, eight to the power two upon five to the power two is equals to, अब देखो एट टू द पावर टू का मतलब क्या होता है, है ना, यहीं पे कर दूँ, एट टू द पावर टू का मतलब एट टू द सिक्सटीन मत कर देना, इसका मतलब होता है एट को अपने आप से ही टू टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे, एट इंटू एट और अपॉन में फाइव स्क्वायर मतलब फाइव इंटू फाइव, ठीक, तो एट एट द कितना होता है सिक्सटी फोर और अपॉन में फाइव फाइव द होता है ट्वेंटी फाइव। ये आ गया आपका आंसर। ओके स्टूडेंट्स, तो ये तरीका ज़्यादा सही लग रहा है, बाकी NCERT में भी इन्होंने किया हुआ है तो वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, NCERT में क्या किया हुआ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक, पहले वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, NCERT वाला मैं आपको तरीका बताऊंगा उसमें भी ऐसा ही आएगा। ठीक, चलो नोट कर लिया है। अब NCERT वाला तरीका देख लीजिए। ठीक, तो NCERT क्या कहता है भाई उसको देख लो। NCERT कहता है कि सबसे पहले आप एक काम करो, ये पावर इसको भी दे दो, इसको भी, ये तो मैंने आपको बताया ही, यानी कि five to the power minus seven upon में eight to the power minus seven, ठीक, इंटू में, ठीक, यहाँ पे ये पावर इसको भी दे दो, इसको भी दे दो, eight to the power minus five upon five to the power minus five. फिर NCERT कहता है कि भाई आप इसको ऐसा लिख सकते हो, ध्यान सुनो, ये दोनों मल्टीप्लाई हैं ऊपर, ये दोनों, भाई इसको पहले लिख लो, इसको बाद में, कोई फर्क थोड़ी ना पड़ जाएगा, है ना। तो five raise to the power minus seven, ठीक, अपॉन में five raise to the power minus seven into eight raise to the power minus five upon eight raise to the power minus seven, ठीक। ये क्या किया, अरे भाई इसको इससे मल्टीप्लाई करो या इसको इससे करो, बात से में तो इसको पहले लिख लो ना, इसको बाद में लिख लो, लो भरोसा नहीं है सुन लो, A by B into C by D, क्या पढ़ा है आपने इसको, इसको यही तो पढ़ा है ना, इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं भाई ए इंटू सी तो ऊपर ऐसे ही, इसका मतलब पहले तो ये, इसका मतलब पहले तो ये, यही मतलब है इसका, A into C upon B into D, तो ए इंटू सी को ऐसे रहने दो और अपॉन में बी इंटू डी को आप डी इंटू बी भी तो लिख सकते हो, ठीक, और वापस इसको आप क्या लिख सकते हो, A by D into C by B, low A by D into B by C, क्या दिक्कत है बताओ, ठीक, तो कुछ नहीं है, डी को उसके नीचे भेज दिया, ए के नीचे, तो A by D into C by B, अच्छा यहाँ गलती हो गई, ये सी है, है ना, ये सी, ये थोड़ा गलत कॉपी हो गया, सी बाय बी, ठीक, बस तो कुछ नहीं करना है, इसको इधर लिखो, इसको इधर लिखो। इससे क्या फ़ायदा है, इससे ये फ़ायदा है कि बच्चों ध्यान से चेक करो, यहाँ पर देखिए बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, आपने पढ़ा है क्या, eight the power m by eight the power n is equals to क्या होता है, eight the power m minus n, ठीक। तो यहाँ से क्या होगा, ए ए ए की जगह क्या है फाइव, तो base same power subtract, m minus n, m की जगह माइनस सेवन और माइनस एन की जगह माइनस फाइव, ये लो इंटू लगा देंगे। यहाँ पर भी वही बेस सेम है, पावर सब्ट्रैक्ट, यानी कि एट की पावर क्या हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस माइनस सेवन, ठीक। तो यहाँ से होगा five raise to power minus seven minus minus plus यानी कि प्लस फाइव और into eight raise to the power minus five ऐसे ही रहेगा, माइनस माइनस प्लस होता है, ये लो, ठीक। अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास, यहाँ से हो जाएगा स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ से हो जाएगा आपके पास five raise to the power, देखो minus seven plus five minus two हो जाएगा, ठीक, इंटू में माइनस फाइव प्लस सेवन यानी कि seven minus five plus two यानी कि एट टू द पावर टू, ये लो, ठीक। अब five raise to the power minus two को क्या लिखोगे बताओ, one upon five raise to the power two, ठीक। तो इसको हम क्या लिखेंगे, one upon five to the power two into में eight to the power two is equal to eight to the power two into one, या ऐसे कर लो वन अपॉन फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है और इंटू एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर, और sixty four into one sixty four और अपॉन में ट्वेंटी फाइव। ये लीजिए, ऐसे भी हम इसको हैंडल कर सकते थे, जो पसंद है आप वैसे कर सकते हो, नोट कर लीजिए।